हेलो हाय नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Magnet Brains के IIT-JEE और NEET चैनल पे। जी आज हम बात करने जा रहे हैं combination of capacitors का सेकंड पार्ट, जहां पे आज थोड़ा सा और कॉम्प्लिकेटेड सर्किट्स को सॉल्व करना सीखेंगे हम लोग। साथ ही साथ सीखेंगे किरचॉफ लॉ का एप्लीकेशन कि कैसे किरचॉफ लॉ से आप क्वेश्चंस को सिंपली सॉल्व कर सकते हो। बेटा इससे पहले वाले लेक्चर में हमने सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशन सॉल्व करना सीखा था बहुत अच्छे से। हमें पता है कि भाई जब Capacitor सीरीज में कनेक्टेड होते हैं तो क्या फॉर्मूला लगता है, जब capacitors पैरेलल में कनेक्टेड होते हैं तो क्या फॉर्मूला लगता है। हालांकि मैं फिर से बताऊंगा, लेकिन हाँ जानते तो हो ना। चलिए भाई, सो मेरा नाम आशीष कपिलेश, मैं पिछले छह सालों से जेईई एस्पिरेंट्स को पढ़ा रहा हूं। मोर देन 50,000 स्टूडेंट्स को मैं पढ़ा चुका हूं। And now it's your turn. तो बेटा मेरी कई बातें आपके लिए कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट होगी, ठीक है। तो भाई मैं ज्यादा, बहुत ज्यादा बातें नहीं बोलता हूं, बड़ी लिमिटेड बातें बोलूंगा। पहली बात यही है कि आपको नोट्स बनाने हैं, तो जो भी मैं यहां पे टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशंस दे रहा हूं उनके नोट्स बना लीजिए। इसके अलावा आपको डीपीपी बोले तो डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम मिलेंगी, उनको सॉल्व कर लेना बेटा ढंग से। इसके अलावा कोई डाउट आएगा तो वो उसका सॉल्यूशन भी हम आपको प्रोवाइड करा रहे हैं, डीपीपी का भी सॉल्यूशन आपको मिलेगा। अच्छा, कहां मिलेंगी सारी चीजें? तो इसके लिए आपको जाना है हमारे ऑफिशियल वेबसाइट www.magnetbrains.com पे, ठीक है। इसके अलावा बेटा आपको क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी, जितने ज्यादा क्वेश्चंस कर सकते हो उतने ज्यादा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कीजिए। अच्छा, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करें तो करें कहां से साहब? तो भाई इसके लिए भी आप जाइए हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पे, वहां पे आपको क्वेश्चन बैंक मिल जाएगा। क्वेश्चन बैंक में बहुत सारे क्वेश्चन है, आप उनको सॉल्व कीजिए। कोई डाउट आता है तो उसके लिए हमने अगेन आपको एक पोर्टल दे दिया, आस्क your doubt, जहां पे आप अपने डाउट्स पूछ सकते हैं, ठीक है बेटा। ये सारी चीजें करने के बाद आपको आना है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करने जरूरी है, सॉल्व करते जाओ, उससे आइडिया रहेगा कि वो चैप्टर से कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं पिछले कुछ सालों में, ये बहुत जरूरी है। और ट्रस्ट मी बच्चे, अगर आपने अपनी प्रिपरेशन इस पैटर्न के हिसाब से चला के रखी ना तो आपका सिलेक्शन 100% है, इस बात की मैं गारंटी देता हूं। फिर इसके अलावा बाकी आपके डाउट सॉल्विंग सेशंस होते रहते हैं, आपको टाइम टू टाइम गाइडेंस वगैरह जो भी है वो हमारी तरफ से मिलती रहेगी, तो इसकी चिंता बिल्कुल भी मत करना, ठीक है। क्लियर रहेगी बातें। अब इंपॉर्टेंट यह है कि आपके पास होना चाहिए बेटा पेन और पेपर, क्योंकि नोट्स बनाना जरूरी है। लास्ट लेक्चर की मैं कुछ बातें रिकॉल करवा देता हूं। जैसे आखिरी के लास्ट लेक्चर में हमने जो बात करी थी, it's all about the series and the parallel combination. तो जब भी मैं बोलता था बेटा सीरीज कॉम्बिनेशन, तो मैं क्या कहना चाहता था? तो मैंने बोला साहब सीरीज कॉम्बिनेशन, तो इसमें मुझे दिखता था एक Capacitor, दो Capacitor, तीन Capacitor किसी बैटरी से कनेक्टेड है। फिर हमने बोला साहब यहां पे चार Capacitor हो जाए तो क्या होगा? कुछ नहीं होगा भाई, चलने दो कहानी। बोलते थे सीरीज में एक बात अच्छी लगती थी कि सर चार्ज जो यहां से निकलता था क्यू वाला, वही क्यू चार्ज इस Capacitor में जाता था, वही क्यू चार्ज इस वाले Capacitor में भी जाता था और वही क्यू चार्ज इस वाले Capacitor में भी जाता था। क्योंकि सर्किट कहीं पे डिवाइड नहीं हुआ, सर्किट का कहीं पे भी डिवीजन नहीं हुआ, तो करंट सॉरी चार्ज का भी कहीं से डिवीजन नहीं होता है। हमें क्या करना था कि इन तीनों capacitors को हटा के एक ऐसा Capacitor लगाना है जो इन तीनों का काम कर सके। तो मैंने तीनों की जगह पे एक ऐसा Capacitor लगाया कि उसको अगर सेम बैटरी से कनेक्ट करो तो सेम चार्ज उसमें से जाएगा और उतना ही एनर्जी ये भी क्या करेगा बेटा, स्टोर करे। ठीक है, तो हमने क्या बोला, एक ऐसा capacitor हम लगाएँगे यहाँ पे जिसको कि सेम बैटरी से लगाया तो उस पर भी सेम चार्ज ही स्टोर होना चाहिए, जिससे कि हमने उसको सेम बैटरी से लगाना है तो सेम चार्ज स्टोर होना चाहिए। तो उस केस में हमने इसके इक्विवेलेंट का फॉर्मूला बनाया था, one upon C equivalent is equals to one upon C one plus one upon C two plus one upon C three, है ना बेटा? ये फॉर्मूला याद है ना तुम लोगों को? ये हमने लास्ट लेक्चर में किया था। फिर बोला था अगर C one C two C three बराबर होंगे तो देख लेना सी बाई थ्री आंसर बनेगा। फिर हम आए थे सेकंड केस जो कि था पैरेलल कॉम्बिनेशन का। पैरेलल कॉम्बिनेशन में हमने बोला था कि भाई capacitors जो होंगे वो कुछ इस प्रकार से कनेक्टेड होंगे। capacitors जो थे वो कुछ इस प्रकार से कनेक्टेड थे बैटरी से। बोला गया कि सर यहाँ पे इनको हटा दो तो एक ऐसा capacitor लगा दो जो इन तीनों का काम कर सके। तो हमने बोला इसको हटा के एक ऐसा capacitor यहाँ लगा दिया जाए जब उसको सेम बैटरी से कनेक्ट करें तो वो सेम चार्ज को स्टोर करे जो ये तीनों मिलके कर रहे थे। बेटा जब पैरेलल कॉम्बिनेशन होता है तो आप देख सकते हो बड़े अच्छे से दिखता है यहाँ पे कि अगर यहाँ से क्यू चार्ज आएगा तो ये क्यू चार्ज का बेटा बंटवारा हो जाएगा। ऊपर की तरफ सपोज करो चार्ज कितना जा रहा है Q1, इधर की तरफ सपोज किया हमने चार्ज जा रहा है Q2, और नीचे की तरफ हमने मान लिया कि चार्ज जो जा रहा है Q3 जा रहा है। तो बेटा वो क्यू चार्ज आया, उस क्यू चार्ज का यहाँ पे बंटवारा हो जाता है। देखो जब तक सर्किट में कोई डिवीजन नहीं है, सर्किट का जब तक कहीं पे बंटवारा नहीं हुआ, चार्ज का कोई डिवीजन नहीं होगा। जैसे सर्किट यहाँ पे डिवाइड हुआ चार्ज भी डिवाइड हो जाता है। लेकिन पैरेलल कॉम्बिनेशन की एक बहुत अच्छी बात है कि पैरेलल कॉम्बिनेशन में पोटेंशियल जो है हर एक capacitor पे सेम रहता है, वही रहेगा जो बैटरी का था। वो वहां के फर्दर केसेस होते हैं, अभी नहीं बोलूँगा, बट हाँ इन पे सब पे पोटेंशियल जो होगा वो सेम होगा। ठीक है, तो यहाँ पे भी V पोटेंशियल आएगा इसके ऊपर और इसमें भी चार्ज Q आ जाएगा। बट ऐसे केसेस में जब हम इसको सॉल्व करते हैं तो C equivalent is given by C1 plus का C2 प्लस का C3। बोला गया साहब तीनों को डायरेक्टली आप ऐड कर दीजिए and you will get the final answer. तो ये सारी बातें हम अपने लास्ट लेक्चर में कर चुके हैं, इसके केसेस वगैरह हमने देखे थे, कुछ छोटे मोटे क्वेश्चंस हमने किए थे। तो आज इसी कहानी को आगे लेके चलेंगे हम लोग एंड एक छोटा सा बेसिक सा सवाल जो मैं लेके आया हूँ सबसे पहले आप लोगों के लिए, जिसमें बोला गया है कि तीन capacitors C1, C2, C3 connected है एक बैटरी से जिसका पोटेंशियल है V। बेटा यहाँ इस बैटरी से जो चार्ज निकलेगा it is given by Q1, ये Q1 charge इस capacitor C1 पे गया तो C1 पे ऊपर चार्ज आएगा Q1। इस Q1 का यहाँ पे जाके बंटवारा हो गया, ऊपर की तरफ चार्ज गया Q2 और नीचे की तरफ चार्ज गया Q3। तो बेटा C2 के ऊपर चार्ज आएगा Q2 और C3 के ऊपर चार्ज आ जाएगा Q3। Clear है की बात है बेटा? C1 के ऊपर पोटेंशियल है V1, C2 के ऊपर पोटेंशियल है V2, C3 के ऊपर पोटेंशियल है V3। तो बेटा पहली बात तो डायग्राम को देख के क्या क्या समझते हो आप लोग? पहली चीज डायग्राम को देख के क्या क्या आपके दिमाग में ख्याल आ रहा है वो बताइए, उसके बाद देखिए कौन सा ऑप्शन सही है इनमें से। हाँ ऐसा क्या सर, अगर C2 और C3 का इक्विवेलेंट बना दें तो ये कुछ इस प्रकार से बनेगा। अगर मैं C2 और C3 का इक्विवेलेंट बना दूँ तो ये हो जाएगा C1, ये हो जाएगा C23। तो बेटा C2 और C3 का इक्विवेलेंट, क्योंकि दोनों कैसे हैं, पैरेलल कॉम्बिनेशन। कैसे हैं बेटा ये पैरेलल कॉम्बिनेशन। तो जब आप इनका इक्विवेलेंट बताओगे तो कोई C23 नाम का कुछ आएगा। बेटा इस पे पोटेंशियल V1, इस पे पोटेंशियल मैंने बोला V2। क्यों सर V2 क्यों बोला? अरे कुछ भी बोल लो, V2 बोल लो, चाहे तो V3 बोल लो, क्योंकि दोनों पैरेलल में है और पैरेलल में तो पोटेंशियल सेम होता है। दोनों पैरेलल में है तो दोनों अब पैरेलल में है तो बेटा इस पे पोटेंशियल था V2, इस पे पोटेंशियल था V3, तो बेटा पैरेलल कॉम्बिनेशन में तो V2 और V3 बराबर होते हैं ना। तो इन दोनों का जो इक्विवेलेंट आएगा उस पे भी पोटेंशियल या तो V2 या फिर V3 हो जाएगा। बैटरी का पोटेंशियल V है बेटा, पूरे सर्किट के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस सेम रहने के कारण, पूरे सर्किट के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस सेम रहने के कारण क्या मैं V को लिख सकता हूँ बेटा V1 plus का V2? क्या मैं V को लिख सकता हूँ V1 plus V2? बिल्कुल लिख सकते हो। क्या बेटा यहाँ से देखा तो पता चला कि यार यहाँ से चार्ज Q1 आ रहा है, या फिर छोड़ो यहाँ से मत पता करो, यहाँ से देखो ये चार्ज Q2 इधर आया, ये चार्ज Q3 इधर आया और इधर चला गया कितना Q1 charge. बेटा देखने से साफ पता चलता है कि Q1 जो हो जाएगा वो Q2 plus Q3 के बराबर हो जाएगा। तो दो बातें जो मुझे दिख रही है फ्रॉम द फिगर, ऑप्शन से मैच करके देखो कौन से ऑप्शन में ये बातें दिख रही होगी आपको। मुझे सिर्फ थर्ड ऑप्शन ऐसा दिख रहा है जिसमें मेरी कही हुई बातें लिखी हुई है, तो मेरे लिए तो सिर्फ यही ऑप्शन सही होगा, बाकी के ऑप्शंस मेरे लिए गलत हो जाएँगे बेटा। और वैसे भी तुम देखो ना, Q1 is equal to Q2 is equal to Q3, गलत बात है। Q2 is equal to Q2 plus Q3, है क्या फालतू की बात बोल रही है। और Q2 is equal to Q3, बकवास बात है फिर से ये। तो बेटा यहाँ पे third is the right answer. बड़ा बेसिक सी बातें थी, बड़ा हलवा सा सवाल था, पर ठीक है, हमें ये सारी बातें पता होनी चाहिए कि जब पोटेंशियल कहाँ पे बराबर होगा, कहाँ पे उनको ऐड करना है, कहाँ पे क्या करना है, ये पता है तो आगे के क्वेश्चन इजीली सॉल्व होंगे। ठीक है, छाप लो इसको।
किया नोट सभी ने? बढ़े अगले सवाल की ओर। बेटा अगला सवाल जिसमें बोला गया है एक चार माइक्रोफैरेड का कंडेंसर है, कंडेंसर यानी कि capacitor, इसको पैरेलल में जोड़ा है एट माइक्रोफैरेड के कंडेंसर के साथ। इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन है उसको हमने सीरीज में जोड़ दिया विद अ ट्वेल्व माइक्रोफैरेड। तो बेटा यहां पे सर्किट कुछ इस प्रकार से बनेगा। दो capacitors जो पैरेलल में है उनको हमने क्या किया, सीरीज में जोड़ा विद अनदर capacitor. तो ये 12 माइक्रोफैरेड का हो जाएगा, ये 4 माइक्रोफैरेड का हो जाएगा और मेरे बच्चे नीचे वाला हो जाएगा 8 माइक्रोफैरेड का। इन सबको मैंने एक बैटरी से कनेक्ट किया। बैटरी का जो पोटेंशियल है वो कितना बताया होगा भाई साहब, बैटरी का पोटेंशियल कितना, 20 वोल्ट्स का। इन सबको मैंने क्या किया, बैटरी से कनेक्ट किया 20 वोल्ट का। The charge on the plates of 4 microfarad, बेटा 4 माइक्रोफैरेड वाले पे कितना चार्ज आएगा ये आपको बताना है। तो मान लीजिए कि यहां से जो ओवरऑल चार्ज गया वो है Q1, तो इसके ऊपर बेटा चार्ज आएगा कितना, Q। यहां पे ऊपर जो चार्ज गया इट इज Q1, नीचे की तरफ जो चार्ज जाएगा Q2। तो बेटा आपको बेसिकली वो Q1 की वैल्यू मांग रहा है कितनी होगी, क्या मांग रहा है, the charge on the 4 microfarad capacitor, the charge on the 4 microfarad capacitor, यानी कि वो Q1 की वैल्यू मांग रहा है आपसे। कैसे निकाले साहब Q1 की वैल्यू, कैसे निकाले बेटा? क्या मैं बोलूं इधर पोटेंशियल आया V और इधर आया V1 और इधर आया V2, तो बेटा क्या V1 और V2 बराबर होने वाले हैं क्या? बोलो जरा। सही बात है सर। सर्किट को सिंप्लीफाई किया गया तो सर्किट को सिंप्लीफाई करके पता चला यहां 12 माइक्रोफैरेड का और 8 और 4 का इक्विवेलेंट बना दिया गया यहां पे। ये है 12 माइक्रोफैरेड का, तो बेटा 8 और 4 दोनों क्या है, पैरेलल में है। 8 और 4 दोनों क्या है, पैरेलल में है, तो बेटा 8 और 4 का इक्विवेलेंट क्या कहलाएगा, हाँ पैरेलल वाले का इक्विवेलेंट क्या होता है बेटा, 8 प्लस का 4 यानी कि कितना बनेगा, 12 माइक्रोफैरेड। तो यहां पे लिख दिया मैंने 12 माइक्रोफैरेड और यहां पे बैटरी लगा दी 20 वोल्ट की। बेटा इस पे पोटेंशियल V, तो इस पे पोटेंशियल कितना V1 हो जाएगा। इस पे अगर पोटेंशियल V है तो इस पे पोटेंशियल कितना हो जाएगा, V1 हो जाएगा। यार तुमने अगर V1 की वैल्यू निकाली तो मजा आ जाएगा, अगर तुमने V1 की वैल्यू निकाली तो मजा आ जाएगा, क्योंकि सीधा V1 वहां पुट करेंगे और चार्ज आ जाएगा इससे हमारे पास। तो मैंने क्या बोला कि यहां से देख के पता चल रहा है कि V प्लस we को कितना होना चाहिए, 20 वोल्ट होना चाहिए। लेकिन सर V अनजान है, V के बारे में अभी कुछ कह नहीं सकते। तो सर्किट को और सिंप्लीफाई किया, हमने बोला कि सर ये दोनों देखो सीरीज कॉम्बिनेशन दिख रहा है, तो इन सबको हटा दिया और एक अकेला capacitor लगा दिया। तो बेटा यहां पे बोलो 12 12 का equivalent, C equivalent for the series वो हो जाएगा कितना, बोलो One upon C equivalent for the series should be equals to one upon C one plus one upon C two. बेटा ये हो जाएगा कितना, one by twelve plus one by twelve, so two by twelve हो जाएगा। एक बटा बारह प्लस एक बटा बारह, ये हो जाएगा दो बटा बारह। तो बेटा सॉल्व करने से सी इक्विवेलेंट मिलता है for the series which is given by six microfarad. Series के लिए सी इक्विवेलेंट आ रहा है सिक्स माइक्रोफैरेड, तो मैंने लिखा सिक्स माइक्रोफैरेड और यहां पे ट्वेंटी वोल्ट की बैटरी। क्या अब ये मेरे लिए सॉल्व करना आसान है? क्या मैं निकाल सकता हूं कितना चार्ज फ्लो करेगा बैटरी से? क्या मैं देखूं बैटरी कितना चार्ज को फ्लो करवा सकती है? बिल्कुल निकाल सकते हो sir. Q is equals to C equivalent into V, six into twenty बोले तो वन ट्वेंटी। बेटा माइक्रो चल रहा है अभी भी, हाँ सर माइक्रो कूलम। सो बेटा Q is the charge जो निकलेगा। जरा इधर आओ, वापस पीछे आओ। बेटा क्या Q charge निकल रहा है? हाँ सर बिल्कुल Q charge निकल रहा है। क्या यही Q charge इसमें जाएगा? हाँ सर यही Q charge इसमें जाएगा। क्या यही Q charge इसमें भी जाएगा? हाँ सर यही Q charge इसमें भी जाएगा। जरा गौर फरमाइएगा, जरा गौर फरमाइएगा बेटा, इसमें Q charge जा रहा है, इसका कैपेसिटेंस पता है, तो क्या V1 को निकाल सकते हो क्या तुम लोग? V1 को Q by C करके फाइंड कर लो। बेटा V1 मिल गया ना तो मजा आ जाएगा भाई। बाय गॉड V1 मिलते ही मैं सीधा फॉर्मूला लगाऊंगा। तो पहले तो मैं सोचा था V plus V one equals to twenty volt करूं। पहले मैंने क्या सोचा कि V plus V one करके और ट्वेंटी वोल्ट करता, लेकिन अब मैं ये नहीं करने वाला हूं। अब मेरा मन नहीं है करने का, ऐसा नहीं कि गलत है ये, पर मेरा मन नहीं है। मुझे चार्ज मिल चुका है बेटा, मुझे चार्ज मिल चुका है जो बैटरी सर्कुलेट कर रही थी, और यही चार्ज इस ट्वेल्व माइक्रोफैरेड से जाएगा, यही चार्ज इस ट्वेल्व माइक्रोफैरेड से भी जाएगा। So V1 equals to Q by C किया तो V1 is equals to one twenty divide by twelve, बेटा ये आ रहा है टेन वोल्ट। तो क्या हमने V1 का वैल्यू निकाला मेरे बच्चे? क्या हम V1 का वैल्यू निकाल चुके हैं? हाँ सर। जरा फिर से चलो पीछे बेटा, जो पोटेंशियल इस पे था क्या वो पोटेंशियल इस पे होगा? वही पोटेंशियल इस पे होगा, क्योंकि V1 और V2 बराबर है बेटा। बोलो जरा, ये 12 माइक्रोफैरेड कहां से आया था सर? इन दोनों का इक्विवेलेंट चार और आठ का इक्विवेलेंट आया था बारह। चार और आठ पैरेलल में है, तो जो पोटेंशियल इस 12 माइक्रोफैरेड पे होगा, इस वाले पे जो पोटेंशियल इस पे होगा वही पोटेंशियल इस पे भी होगा, वही पोटेंशियल इस पे भी होगा। तो देखो मैंने बोला V1 equals to V two. बेटा जरा इधर आओ, Q1 is equals to Q1 is equals to C V1 होगा क्या? सोचो जरा, बेटा 4 माइक्रोफैरेड में कितना चार्ज जा रहा है? Q1 जा रहा है। 4 माइक्रोफैरेड में कितना चार्ज जा रहा है? Q1 charge जा रहा है। तो बेटा क्या मैं लिखूं Q1 is equal to C1 V1? तो मेरे बच्चे क्या मैं यहां से सॉल्व करूं कि Q1 is equals to C into V1 की जगह पे बोलो जरा क्या मैं लिखूं 10 वोल्ट, तो क्या बनेगा 40 माइक्रो कूलम, क्योंकि वो माइक्रोफैरेड है तो हमारा आंसर बनेगा माइक्रो कूलम का। तो B option is absolutely correct है। सो बी ऑप्शन यहां पे बिल्कुल सही हो जाएगा। उम्मीद करता हूं बातें आपको समझ आ रही है। क्या किया मैंने सबसे पहले? सबसे पहले तो सर्किट को सॉल्व किया सर। सर्किट को सॉल्व करके बैटरी कितना चार्ज सर्कुलेट करती है वो निकालो। एक बार वो चार्ज मिल जाए तो इधर आओ सर, यही चार्ज इसमें से भी जाएगा, यही चार्ज इसमें से भी जाएगा। ये वाले 12 माइक्रोफैरेड को देखो बेटा, ये 12 माइक्रोफैरेड 8 और 4 के कॉम्बिनेशन से बना है। तो इस पे पोटेंशियल निकाल लिया, इस पे पोटेंशियल आ रहा है बेटा 10 वोल्ट का, हमने निकाल के देखा भी। इस पे पोटेंशियल आ रहा है 10 वोल्ट का, तो जो पोटेंशियल इस पे होगा वही पोटेंशियल इस पे भी होगा, वही पोटेंशियल इस पे भी होगा, क्योंकि दोनों पैरेलल में है। तो आपने V1 निकाल लिया, it comes out be 10 volt, उठा के पुट किया, इस पे भी 10 वोल्ट, इस पे भी 10 वोल्ट। अब इस पे चार्ज कितना जाएगा साहब, इस पे चार्ज कितना जाएगा? तो बेटा Q1 equals to C V1 करके Q1 is equals to C कितना 4 माइक्रोफैरेड, बेटा माइक्रो मतलब 10 की पावर माइनस का 6 और वोल्टेज कितना 10, तो 40 इंटू 10 की पावर माइनस 6 कूलम, जिसको कहते हैं 40 माइक्रो कूलम। तो this is the final answer. यही है अप्रोच, ऐसे ही करने क्वेश्चन सॉल्व। अभी थोड़ा सा और कॉम्प्लिकेटेड आएगा तो किरचॉफ लॉ लगाना सिखा दूंगा, लेकिन इसके अलावा और कुछ है ही नहीं इसमें। समझ लो बात को। चलिए भाई इसको नोट कीजिए पहले तो, फिर हम आगे बढ़ते हैं, थोड़ा और क्वेश्चंस करेंगे ताकि थॉट और ज्यादा क्लियर हो जाए। ठीक है, सर्किट्स में आपको कराऊंगा, वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस मैं करा दूंगा यहाँ पे, जिससे कि आपको कभी समस्या ना आए किसी में। <clears throat> ठीक है बेटा, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आप लोगों के लिए बोला गया है कि चार capacitors हैं जिनका कैपेसिटेंस C है, they are connected to the battery having the EMF of 10 volt as shown in figure. आपको दिख रहा है बहुत अच्छे से। The mid point of the capacitor system is connected to the earth, then the potentials of B and D. बेटा B पॉइंट और D पॉइंट पे क्या पोटेंशियल होगा ये आपको बताना है। जिस पॉइंट को आपने अर्थ से कनेक्ट किया है वहां पे होगी ग्राउंडिंग, या फिर मैं बोलूं अर्थिंग, एक ही बात है बेटा, या तो आप ग्राउंडिंग बोल दो या तो आप अर्थिंग बोल दो, एक ही बात है। और जहां पे भी ग्राउंडिंग होती है वहां पे पोटेंशियल जीरो होता है, क्योंकि वो अर्थ के साथ कनेक्टेड है। अर्थ का कैपेसिटेंस बहुत ज्यादा ऐसे होता है ना, कितना आया था 711 माइक्रोफैरेड। हमने बोला था सर ये ऑलमोस्ट इनफाइनाइट वाली वैल्यू है, ये ऑलमोस्ट इनफाइनाइट वाली वैल्यू है, जिसके कारण पोटेंशियल भी ऑलमोस्ट जीरो ही होता है।
711 माइक्रोफैरेड अर्थ के लिए हमने निकाला था, आपको याद हो तो। अर्थ के लिए कैपेसिटेंस 711 माइक्रोफैरेड निकाला था, जो कि ऑलमोस्ट इनफाइनाइट के इक्विवेलेंट ही है, क्योंकि ये वैल्यू भी बहुत बड़ी है बेटा। हाँ तुम सोचो जरा, सिर्फ मैं अगर लिख दूं वन फैरेड, वन फैरेड बहुत बड़ी वैल्यू होती है बेटा, it's very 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 greater than this value. पर ये इसको कम मत समझना, ये भी इतनी बड़ी वैल्यू है कि हम इसको इनफाइनाइट कंसीडर कर सकते हैं। ये वाला कैपेसिटेंस इतनी बड़ी वैल्यू है कि उसको इनफाइनाइट कंसीडर करा जा सकता है। इतनी बड़ी वैल्यू जिसको इनफाइनाइट कंसीडर कर रहा है तो उसके लिए पोटेंशियल भी तो जीरो होगा। तो जहां पे भी आप ग्राउंडिंग करोगे उस पॉइंट पे पोटेंशियल क्या हो जाता है बेटा, जीरो हो जाता है। तो मैंने बोला साहब इस पॉइंट पे पोटेंशियल है जीरो। बेटा बैटरी है, ये हायर पोटेंशियल, ये लोअर पोटेंशियल, यहां प्लस का आएगा कुछ, हाँ सर बिल्कुल, यहां माइनस का आएगा कुछ, यहां प्लस का पोटेंशियल, यहां माइनस का पोटेंशियल, यहां प्लस का पोटेंशियल, यहां माइनस का पोटेंशियल। बट सर पोटेंशियल है क्या, है क्या? ये देखो, क्या डी पॉइंट पे पोटेंशियल जीरो हो सकता है बेटा? बोलो ना। देखो इसको मैं तरीके हैं, दो तरीके, या तो मैं आपको सर्किट सॉल्व करके बता दूं या फिर स्मार्ट तरीका बता दूं। सर्किट सॉल्व करते हैं, सबसे पहले हमने निकाला सी इक्विवेलेंट। बेटा सी इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, सी बाई फोर, सीरीज में कनेक्टेड है। सबको मैंने क्या किया, सी इक्विवेलेंट निकाला, it comes out be C by four. या तो चलो एक काम करते हैं, ओ और बी के बीच में निकालते हैं, between O and B, O और बी के बीच में निकालते हैं, ठीक है। तो बेटा इसके बीच में सी इक्विवेलेंट आता है सी बाई टू, इसके बीच में इक्विवेलेंट आता है सी बाई टू। बेटा चार्ज कितना सप्लाई करेगा ये, यहां से चार्ज कितना आएगा सर, वो चार्ज निकालना पड़ेगा। तो चलो भाई चार्ज निकालते हैं, Q is equals to C equivalent into V। बेटा Q की जगह पे Q लिखो, C इक्विवेलेंट की जगह C बाई फोर और V की जगह पे पुट करेंगे टेन। तो आई थिंक ये बनेगा कितना, टू टू फोर एंड टू फाइव टेन, तो five C by two is the charge. तो बेटा टोटल कितना चार्ज का सप्लाई हो रहा है, फाइव सी बाई टू। तो यहां से चार्ज आएगा Q वाला, ये चार्ज इधर जाएगा, इस पे भी चार्ज इधर जाएगा। तो O और B के बीच में बात करें तो बेटा देखो जरा, अरे ये समझते हो ना, चारों Capacitor सीरीज में है। अभी मैं पूरे सर्किट को कंसीडर कर रहा हूं, अभी मैं पूरे सर्किट को कंसीडर कर रहा हूं। तो चार कैपेसिटर्स जब सीरीज में कनेक्ट होते हैं तो कुछ इस प्रकार से दिखते हैं। इस पे पोटेंशियल है दस वोल्ट का बेटा। तो Q यहां पे पहली बात तो पहली C इक्विवेलेंट हो जाएगा C बाई फोर। अब सीधी सी बात है Q equals to C equivalent into V करना था, तो भाई C बाई फोर और पोटेंशियल था टेन वोल्ट का, तो ये बन जाएगा फाइव सी बाई टू। क्या कर रहे हो यार तुम लोग, वही तो मैंने यहां पे लिखा है। अब सिर्फ O और B के बीच में बात कर रहे हैं, B और O के बीच में बात कर रहे हैं, सिर्फ B और O के बीच में बात कर रहे हैं। तो बेटा C equivalent C by two हो जाएगा, डेल्टा V जो होगा वो हो जाएगा VB माइनस का VO। मैंने पोटेंशियल ड्रॉप ले लिया यहाँ पे, ठीक है। तो VB माइनस VO किया, डेल्टा V हो जाता है, it should be equals to, बेटा क्या लिखेंगे formula, Q equals to CV, अरे बोलो, so delta V equals to Q by C, so Q divide by C. बेटा कितना चार्ज आ रहा है? Five C by two into C की जगह C by two, C by two से सी बाई टू मर जाएगा, डेल्टा वी बनेगा फाइव वोल्ट का। बेटा ये किसके इसके बीच में बना? ये बना सर वीबी और वीओ के बीच में, तो VB minus VO should be equals to plus का फाइव वोल्ट। मेरे बच्चे ओ पॉइंट पे पोटेंशियल जीरो है तो ये पोटेंशियल तो जीरो हो जाएगा, तो बी पॉइंट पे पोटेंशियल आएगा प्लस का फाइव वोल्ट। ठीक है, ठीक है। अच्छा, अब ओ और डी के बीच में निकाल के देखते हैं। तो बेटा ओ और बी के बीच में हुआ, अब ओ और डी के बीच में निकालते हैं, तो बिटवीन ओ एंड डी, तो बेटा यहां पे डेल्टा वी जो होगा वो होगा वी ओ माइनस का वी डी। क्यों सर ऐसा क्यों कर रहा हूं बार बार? बेटा हम यहां निकाल रहे हैं एक्चुअली जो हायर पोटेंशियल पे कौन है, बी और ओ में से बी हायर पे, तो बी का पोटेंशियल ओ से ज्यादा होगा और डी का पोटेंशियल सबसे कम होगा, क्योंकि डी पे जो पोटेंशियल आएगा वो नेगेटिव आएगा। पता चलता है तुम्हें डी पे पोटेंशियल नेगेटिव क्यों आ रहा है, क्योंकि नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्टेड है, तो यहाँ पे पोटेंशियल जो होगा वो नेगेटिव आएगा। बी पे हायर पोटेंशियल, ओ वाला जो है बीच में जीरो पोटेंशियल पे और ये नेगेटिव पोटेंशियल पे। तो यहाँ पे जब मैंने डेल्टा वी लिखा तो इट शुड बी बेटा क्या होगा, डी से ओ पे जा रहे हो, डी से ओ पे जा रहे हो, should be VO minus VD किया हमने। अच्छा, सो डेल्टा वी जो बनेगा it should be a minus का वीडी, बहुत बढ़िया। बेटा यहाँ पे भी सी इक्विवेलेंट की बात करें तो सी बाई टू होगा and the formula says delta V equals to Q by C equivalent. So minus का VD should be equals to बेटा क्यू की जगह कितना आया था बेटा, five Q by two, sorry five C by two, five C by two multiply by C by two, C by two से सी बाई टू मर जाएगा, it should be a five volt. तो बेटा डी पे जो पोटेंशियल आने वाला है इट शुड बी माइनस का फाइव वोल्ट। चलिए ये हमारे कैलकुलेशन से हमने सॉल्व किया इसको। अच्छा तुम लोग ये बात कंफ्यूज हो रहे होंगे ना कि सर ये क्या कर रहे हो आप, है कभी डेल्टा वी में आपने यहां लिख दिया वीबी माइनस वीओ, यहां लिख रहे हो वीओ माइनस वीडी, इधर भी वीडी माइनस वीओ करते ना, क्या जा रहा था आपका? कर लो बेटा कोई दिक्कत नहीं है। यहां पे भी वीडी माइनस वीओ करोगे, लेकिन डायग्राम देख के तो एक बात समझ आती होगी आप लोगों को कि भाई साहब यहाँ पे डी पे नेगेटिव पोटेंशियल आएगा, समझते हो ना बात तो। तो बेटा इसका आंसर वैसे तो बनने वाला है बी ऑप्शन, बट एक बार इसको नोट करो फिर मैं दूसरे तरीके से बताता हूं कैसे करना है। चलिए भाई साहब <clears throat> तो यहां तक तो बात समझ आती है, लेकिन सर ये फिर से थोड़ा सा और अच्छे से समझ आता था, मजा आ जाता। देखो भाई क्या है, हमारी अप्रोच बड़ी सिंपल है। सबसे पहले हमने क्या किया बेटा यहाँ पे कि ओवरऑल ये बैटरी जो है कितने चार्ज को सर्कुलेट कर रही है, पहले हमने ये कैलकुलेट किया।
अब वो कैलकुलेट करने के लिए मैंने बोल छोड़ देने के लिए भूल गया कि हमने कोई ग्राउंडिंग ग्राउंडिंग की थी, हम भूल जाते हैं सारी बातें। हमने इस ग्राउंडिंग को भूल के सिंपल सा सर्किट बनाया। तो ये 10 वोल्ट की बैटरी, पहला capacitor, दूसरा, तीसरा और चौथा, चारों capacitor यहां पे बनाए बेटा, क्योंकि चारों capacitor सीरीज में है, आपको पता है इक्विवेलेंट जो बनता है वो सी बाई फोर बनेगा। By the formula one upon C equivalent is equal to one by C plus one by C plus one by C plus one by C करके। तो यहां से बेटा सी इक्विवेलेंट की वैल्यू सी बाई फोर आ गई। पोटेंशियल का जो डिफरेंस है वो हमें पता है बेटा। यहां से कोई चार्ज निकलेगा Q, and that charge Q is given by the formula C equivalent into V। बेटा C equivalent C by four है, V यहां पे 10 है, टू टू फोर, टू फाइव टेन, तो five C by two is the total charge जो कि यहां से निकल रहा है। बेटा क्या ये टोटल चार्ज इधर जा रहा है? हाँ सर जाएगा, बिल्कुल जाएगा। सर्किट कंप्लीट हो रहा है, बहुत बढ़िया, अच्छी बात है, मजा आ जाएगा। जरा गौर फरमाओ तो अगर मैं, क्योंकि आपको क्या चाहिए, पोटेंशियल चाहिए एट पॉइंट बी, तो बी और ओ के बीच की बात करें तो बेटा बी और ओ के बीच में दो capacitor आ रहे हैं। तो मैंने बात करी between the points B and O। देखो मुझे कैसे पता चला कि कौन हायर पे है कौन लोअर पे है, तो इसका बड़ा सिंपल सा अप्रोच है। बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल देखा बेटा, ये पॉजिटिव टर्मिनल पॉजिटिव पॉजिटिव, बेटा यहां पे आपने ग्राउंडिंग कर दी, जहां ग्राउंडिंग की है वहां पोटेंशियल जीरो हो जाता है। तो जीरो और यहां पे इसमें कौन हायर पे होगा? ऑब्वियसली बात है बी हायर पे होगा। यहां पे बैटरी का नेगेटिव टर्मिनल, यहां पे नेगेटिव पोटेंशियल आ रहा है, बेटा ये जीरो है, ये नेगेटिव है, कौन हायर पे होगा? जीरो वाला। भाई नेगेटिव से तो बड़ा ही होता है जीरो, है ना, तो ये हायर पे हो जाएगा, लोअर पे हो जाएगा। तो मैं जब भी डेल्टा वी लिख रहा हूं, जब भी मैं डेल्टा वी लिख रहा हूं, या तो आप एक काम करो हायर माइनस लोअर कर लो, तो वीबी माइनस वीओ कर लीजिए। यहां से अब आप करोगे तो इधर जाओगे, इधर जाओगे तो वीओ माइनस वीडी कर दोगे आप लोग। फिर समझ लो बेटा सर्किट को कंप्लीट करा, VB minus VO, VO minus VD। तो मैंने सबसे पहले O एंड बी के बीच में देखा, O और बी के बीच में, तो बेटा VB minus VO, VB minus VO, delta V हो जाएगा। बेटा दोनों के बीच में दो capacitor हैं तो इनका C equivalent C by two हो जाएगा। तो फिर हमने लगाया delta V equals to Q by C। बेटा चार्ज सीरीज में कनेक्टेड है, चार्ज तो वही आएगा फाइव सी बाई टू, चार्ज की जगह फाइव सी बाई टू पुट किया, C equivalent C by two था, सी बाई टू से सी बाई टू मर जाएगा, डेल्टा वी आ रहा है पांच वोल्ट का। बेटा जरा गौर फरमाइए, डेल्टा वी था VB minus VO, VB minus VO पांच वोल्ट है, वीओ जीरो है बेटा, ओ पे पोटेंशियल जीरो है, तो वीबी आ जाएगा प्लस का फाइव वोल्ट। क्लियर है ये बातें? अब आगे बढ़ते हैं बेटा, VO minus VD, VO minus VD करेंगे अब हम लोग अगले केस में। तो अगले केस में VA VO minus VD, तो डेल्टा वी हो जाएगा VO minus VD, C equivalent C by two होगा। तो फिर से हमने वही कहानी लगाई एंड वीडी इस बार माइनस का फाइव वोल्ट आ रहा है। तो ये तो हमारा नॉर्मल कैलकुलेशन से था। अब जरा दिमाग लगाते हैं, अगर मैं यहां पे एक बैटरी लगा रहा हूं बेटा टेन वोल्ट की, और यहां पे दो capacitor लगा दिए, यहां पे भी दो capacitor लगा दिए, और ये कनेक्शन किया और बीच वाले पार्ट की कर दी ग्राउंडिंग।
बेटा this is the point B, this is the point D and I think this is point A, और uh, ये वाला पॉइंट कौन सा था? सी, ठीक है, ए बी सी डी, ठीक है। मेरे बच्चे यहाँ पे ध्यान से सुनना, ये बोला गया है पॉजिटिव टर्मिनल नेगेटिव टर्मिनल, ये 10 वोल्ट का, जरा गौर फरमाइए, मजा आएगा देखना। चार्ज का फ्लो हमेशा हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल की तरफ होता है, ये बात हम जानते हैं। तो चार्ज जो फ्लो करेगा it will go like this, यहां से क्यू चार्ज आएगा सर, इधर से जाएगा, इधर से जाएगा और यहां पे जाएगा। फिर यहां से सर्किट कंप्लीट करना चाहता है ये, हाँ बिल्कुल करेगा भाई, ये हायर पोटेंशियल पे लोअर पोटेंशियल पे चार्ज का फ्लो करवा दीजिए। जरा गौर फरमाना, इंपॉर्टेंट बात यही है कि अगर मुझे देखना है तो हायर पोटेंशियल, अगर मैं 10 वोल्ट यहां ले लूं और यहां 0 वोल्ट ले लूं, तो क्या ये हायर पोटेंशियल पे है, क्या वो लोअर पोटेंशियल पे? हाँ सर, बिल्कुल सही बात बोली आपने। अगर ये 10 वोल्ट पे तो ये भी 10 वोल्ट पे, ये बेटा 0 वोल्ट हो जाएगा और यहां पे ये आ जाएगा 0 वोल्ट पे। अगर ये भी हम कंसीडरेशन करते हैं, क्योंकि ऑप्शन देखो बेटा, तो ऑप्शन में आपको दे रखा है प्लस का 10 वोल्ट और 0 वोल्ट, तो मैंने ये वाला केस कंसीडर किया। ऑप्शन देखा प्लस का 10 वोल्ट और 0 वोल्ट, तो मैंने बोला साहब एक काम करो, बी को ले लो 10 वोल्ट पे और डी को ले लो 0 वोल्ट पे। हो सकता है ऐसा भी, लेकिन इस केस में ऐसा पॉसिबल नहीं हो सकता, क्योंकि चार्ज का फ्लो यहां तो हो जाएगा, लेकिन बेटा यहां ये वाला सर्किट, ये भी 0 वोल्ट, ये भी 0 वोल्ट, ये शॉर्ट सर्किट हो जाएगा ऐसे केस में। फिर ऐसे केस में बेटा ये शॉर्ट सर्किट हो जाएगा, कोई चार्ज इससे फ्लो नहीं करेगा, तो सर्किट कंप्लीट नहीं हो पाएगा फिर आपका। इसीलिए बोल रहा हूं कि 10 वोल्ट और 0 वोल्ट का ऑप्शन गलत हो जाएगा। इसीलिए मैंने बोला कि साहब 10 वोल्ट का और 0 वोल्ट का ऑप्शन गलत है। अगला है प्लस का 5 वोल्ट माइनस का 5 वोल्ट, ये तो सही है। इससे अगला माइनस का 5 वोल्ट प्लस का 5 वोल्ट, क्या बेटा बी वाला पॉइंट, सॉरी <clears throat> क्या बेटा बी वाला पॉइंट कभी नेगेटिव टर्मिनल पे आ सकता है क्या? बोलो जरा, क्या बेटा बी वाला पॉइंट कभी नेगेटिव टर्मिनल पे आ सकता है क्या? है? नहीं आ सकता ना, उससे भी पीछे चल जाओ। हाँ, और, और थोड़ा सा एक मिनट को बड़े, कुछ हट नहीं रहा। हाँ हम्म ठीक है। एक बात बताओ मुझे, क्या बी वाला नेगेटिव टर्मिनल पे आ सकता है कभी? सोच के देखो, क्या बी पे माइनस का 5 वोल्ट लगा सकता हूं और यहां पे प्लस का 5 वोल्ट लगा सकता हूं? सर ये पॉजिटिव टर्मिनल नेगेटिव कैसे आ सकता है? नहीं हो सकता ये भी केस। स्मार्ट वर्क करो यार। पहली बात तो 10 वोल्ट और 0 वोल्ट ऑप्शन चेक किया, पता चला साहब 10 वोल्ट तो ठीक है, लेकिन यहां जैसे 0 वोल्ट आया, ये भी 0 वोल्ट, ये भी 0 वोल्ट, ये पार्ट शॉर्ट सर्किट हो गया, सर्किट ही कंप्लीट नहीं होगा। अगर यहां पे 5 वोल्ट 5 वोल्ट की भी हम भेज दें कहानी को, जैसे मान लीजिए ऐसा हो गया कि साहब प्लस का 5 वोल्ट इधर चल जाएगा और माइनस का 5 वोल्ट इधर चला जाएगा, तब भी तो टोटल पोटेंशियल डिफरेंस 10 वोल्ट का हो रहा है। हाँ हो रहा है सर। यहाँ पे हमने बोला कि अगर ये माइनस का 5 वोल्ट आ जाए और यहाँ पे प्लस का 5 वोल्ट आए, जो कि पॉसिबल ही नहीं है, तो एक ही केस पॉसिबल बनता है कि यहाँ पे प्लस का 5 वोल्ट हो और यहाँ पे माइनस का 5 वोल्ट हो, ताकि ये हायर पोटेंशियल पे लोअर पोटेंशियल पे चार्ज जाएगा, हायर पोटेंशियल पे लोअर पोटेंशियल पे चार्ज का फ्लो होगा, सर्किट कंप्लीट होगा अल्टीमेटली अपना, ठीक है। तो I hope अब ये बात आपको समझ आती है। बाकी जीरो वोल्ट और टेन वोल्ट की कहानी भी बिल्कुल बकवास है, क्योंकि ऐसा भी नहीं हो सकता है। तो भाई क्वेश्चन तो वही है, सॉल्व करने के अलग तरीके हैं। मैंने जो सॉल्व किया पहले आपको पूरा कैलकुलेशन करके बता दिया। इसके अलावा ऑप्शन ये था कि अगर आप दिमाग लगा लो तो आपको भी पता चलेगा बी हायर पोटेंशियल पे, डी लोअर पोटेंशियल पे। बी हमारा हायर पोटेंशियल पे, डी हमारा लोअर पोटेंशियल पे है, तो बी हायर पोटेंशियल पे, डी लोअर पोटेंशियल पे, बी हायर पोटेंशियल पे, डी लोअर पोटेंशियल पे, बी लोअर पोटेंशियल और डी हायर पोटेंशियल गलत है, B lower potential D higher potential गलत है, यानी ए और बी में से सही ऑप्शन होगा। अब ए को भी हमने जब पुट करके देखा कि अगर 10 वोल्ट यहां लगा दूं, 0 वोल्ट यहां लगा दूं, तो ये वाला पार्ट शॉर्ट सर्किट हो जाता है, तो हमारा पहला ऑप्शन भी गलत हो जाना था और हमारा फाइनल आंसर आना था बी ऑप्शन। तो ये स्मार्ट वर्क है बेटा, सर्किट को देखा, स्मार्टली हमने वर्क किया and we got the final answer. उम्मीद करता हूं समझ आ रही होगी बातें आपको, है ना। छाप लीजिए, वैसे तो आपने छाप लिया, देख लो एक बार कुछ और एक्स्ट्रा <clears throat> सारी बातें पता होनी चाहिए अपने को, ठीक है। क्या लिख दूं यहां पे 10 वोल्ट और यहां 0 वोल्ट, ये भी पॉसिबल नहीं है बेटा, तो सिर्फ यही चीज पॉसिबल है जो कि हमारा सही आंसर है। <clears throat> चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं to the next question. Question नहीं है, किरचॉफ लॉ है। अब देखो और भी कॉम्प्लिकेटेड सर्किट्स हमारे पास आएंगे, तो ऐसे सर्किट्स को सॉल्व करना है, जैसे कि अभी ये भी सर्किट आया था ये वाला, इसको हम किरचॉफ लॉ से भी सॉल्व कर सकते हैं। तो अभी जो हमने चलो दिमाग लगा लिया, पता चल गया, लेकिन कभी कभार ऐसे दिमाग हर जगह नहीं लगा पाते, तो क्या करें, उस जगह पे किरचॉफ लॉ काम आता है। जैसे इस सर्किट को भी सॉल्व करने के लिए किरचॉफ लॉ हमारे बहुत काम आएगा। कैसे काम आएगा वो मैं बताता हूं। तो बेटा किरचॉफ के दो लॉ जो हमारे सबसे ज्यादा काम आने वाले, सबसे पहला लॉ होता है ये, इसको कहते हैं जंक्शन लॉ, ठीक है। इसको क्या बोलेंगे बेटा, जंक्शन लॉ। और ये जो लॉ है तुम पहले से जानते हो, ये लॉ तुम पहले से जानते हो, अभी इतने बार क्वेश्चंस किए तुमने कि तुम्हें पता होगा। मान लो कोई जंक्शन है बेटा हमारे पास, कोई जंक्शन है जिसपे चार्ज Q1 आ रहा है, चार्ज Q2 आ रहा है और चार्ज Q3 आ रहा है, और यहां से चार्ज Q4 जा रहा है। तो बेटा this is the junction point, इसको क्या कहते हैं बेटा, जंक्शन कहते हैं इसको। तो भाई जंक्शन लॉ बड़ा सिंपल है, कहता है आप लोगों से कि यार किसी भी जंक्शन पे, किसी भी जंक्शन पे आने वाला चार्ज बराबर होता है जाने वाले के। ये तीनों कौन है, आने वाले, ये कौन है? जाने वाला। हाँ, तो आने वाला इज इक्वल टू जाने वाला, किसी भी जंक्शन पे कहानी वैलिड है। आने वाले कौन कौन? Q1, Q2, Q3 बराबर है जाने वाले के। तो this is the junction law बेटा। क्या ऐसे केसेस हम पहले नहीं करते थे? सर Q चार्ज आ रहा है, इधर बंटवारा हो गया Q1 का, इधर बंटवारा हो गया Q2 का, तो कितने बार लिखा था आपने Q equals to Q1 plus Q2। तो ये जंक्शन लॉ तो हम पहले से ही करते आ रहे हैं, बट उसको क्या हुआ, किरचॉफ अंकल ने अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया और बोला लो भाई जंक्शन लॉ लग गया। ऐसा नहीं कि आज ही हमें पता चला जंक्शन लॉ का, इससे पहले हमने सवाल किए उसमें जंक्शन लॉ लगा लिया था, लेकिन चलो भाई ठीक है, किरचॉफ अंकल ने ये बात बोली तो उनका मान रख लो, ठीक है, उनका लॉ फॉलो कर लो, ठीक है। तो बेटा पहला लॉ है जंक्शन लॉ, दूसरा होता है इनका लूप लॉ, इसको प्यार से हम लूप लॉ कहते हैं। नाउ वाई लूप सर, क्योंकि यहां पे किसी क्लोज लूप की बात होगी। इन्होंने बोला कि <clears throat> इन अ क्लोज लूप, किसी भी क्लोज लूप में जो इलेक्ट्रिक सर्किट होता है, the algebraic sum of the potential drop across the different element is zero. बेटा किसी भी क्लोज लूप के अंदर जो पोटेंशियल ड्रॉप होता है किसी भी लूप के अंदर, यहां पे जैसे कि मैंने क्लोज लूप ले लिया बेटा, ये किसी भी क्लोज लूप के अंदर जितने भी एलिमेंट्स हैं उन सबका जो पोटेंशियल ड्रॉप होता है उसका सम जीरो होना चाहिए। मान लीजिए इस पे पोटेंशियल है V और इसके अक्रॉस पोटेंशियल है V1, मान लो, मानने में क्या जा रहा है तुम्हारा, ठीक है, इसके अक्रॉस पोटेंशियल है V, इसके अक्रॉस पोटेंशियल है V1। तो पोटेंशियल ड्रॉप की बात करते हैं बेटा, चार्ज यहां से फ्लो करेगा Q, ये positive terminal negative terminal, charge गया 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 यहां पे पॉजिटिव टर्मिनल नेगेटिव टर्मिनल और सर्किट कंप्लीट हुआ। पोटेंशियल ड्रॉप किसी भी क्लोज लूप में, the sum of the potential drop, इसके अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप होगा बेटा प्लस का V1, फिर इसका क्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप होगा बेटा प्लस का V, होगा ना, नहीं होगा क्या? हम्म, <clears throat> माइनस का V हो जाएगा ना ये, सॉरी। तो इसके क्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप है प्लस का V, इसका क्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप है माइनस का V, तो इनका सम, तो V1 माइनस का V should be equals to zero. क्या बोले बेटा, V1 माइनस का V should be zero, तो यहां से V1 का वैल्यू V के बराबर हो जाएगा। क्या ये आप पहले भी कर चुके हो? अरे सर पैरेलल कॉम्बिनेशन में पोटेंशियल तो सेम होगा। तो ये वाली बात किरचॉफ अंकल के लूप लॉ से पता चलती है कि किसी भी क्लोज लूप में जो पोटेंशियल ड्रॉप होता है, किसी भी क्लोज लूप में जो पोटेंशियल ड्रॉप होता है अक्रॉस द डिफरेंट एलिमेंट, अलग अलग एलिमेंट, Capacitor भी एक एलिमेंट है, बैटरी भी एक एलिमेंट है, तो अलग अलग एलिमेंट्स के अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप। बेटा ड्रॉप का मतलब क्या होता है? जब भी मैं बोलूं पोटेंशियल ड्रॉप, मतलब potential drop in going from A to B, मतलब ए का पोटेंशियल माइनस बी का पोटेंशियल। अभी मैं अच्छे से और एक्सप्लेन करता हूं इसको। तो बेटा <clears throat> ड्रॉप जब करोगे तो आप देखो इनिशियल माइनस फाइनल करोगे। ड्रॉप करते टाइम पे इनिशियल माइनस फाइनल, चार्ज कहां से कहां जा रहा है, यहां से यहां जा रहा है, तो इनिशियल माइनस फाइनल। चार्ज कहां से जा रहा है, यहां से यहां जा रहा है, तो इनिशियल माइनस फाइनल करके पोटेंशियल ड्रॉप निकालोगे। तो इधर इस Capacitor के ऊपर पोटेंशियल ड्रॉप आ रहा है बेटा प्लस का V1, बैटरी के ऊपर पोटेंशियल ड्रॉप आया माइनस का V1, तो किरचॉफ अंकल का लूप लूप लॉ कहता है कि V1 प्लस माइनस का V should be equals to zero, तो V1 माइनस का V0 यानी V1 इक्वल्स टू V। और ये बात तो हम ऐसे भी जानते हैं कि पैरेलल कॉम्बिनेशन है तो जो पोटेंशियल इस बैटरी का होगा वही पोटेंशियल Capacitor के अक्रॉस भी होगा, तो V1 इक्वल्स टू V हम ऐसे भी जानते हैं। किरचॉफ अंकल के दो लॉ, पहला है जंक्शन लॉ, कहता है किसी भी जंक्शन पे आने वाला चार्ज बराबर जाने वाला चार्ज। दूसरा है लूप लॉ। लूप लॉ कहता है कि भाई किसी भी क्लोज लूप में तो potential drop across each element, इनका सम हमेशा जीरो होगा। ठीक है, पहला वाला बेस्ड होता है बेटा कंजर्वेशन ऑफ चार्ज पे। पूछते हैं सवाल कभी कभार आ जाता है कि जंक्शन लॉ किस पे बेस्ड है, जंक्शन लॉ किस पे बेस्ड है, तो ये बेस्ड है कंजर्वेशन ऑफ चार्ज पे। बेटा किसी भी केस में आइसोलेटेड सिस्टम में बात करें तो चार्ज कंजर्व्ड होता है, तो आपको पता है, तो उसी कंजर्वेशन ऑफ चार्ज के बेसिस पे हमने ये बोला कि आने वाला चार्ज बराबर जाने वाला चार्ज। लूप लॉ किस पे बेस्ड है, तो it is based on the conservation of energy actually. Loop law किस पे बेस्ड होता है, एनर्जी कंजर्वेशन पे बेस्ड होता है। उसके बाद हम एनर्जी के केस लगाते हैं और फिर उसके बाद हमारे पास अल्टीमेटली रिलेशन यही आता है कि जो पोटेंशियल होता है उनका जो सम होगा वो आप जीरो कर देना। ठीक है, क्लियर है ये बातें <clears throat> पक्का सभी को? मान लो ये कोई एलिमेंट है मेरे पास, ये Capacitor लगा दिया, यहां पे एक बैटरी लगा दी, और क्या करूं, एक और एक और Capacitor लगा दूं क्या, लगा दिया सर। ठीक है बेटा, <clears throat> बात यही है क्या कि यहां से चार्ज निकला तो चार्ज का फ्लो देखो बेटा, चार्ज हमेशा हायर से लोअर पे जाता है। तो चार्ज अगर ऐसे जा रहा है तो यहां से यहां चार्ज जाता है, फिर इधर जाएगा, फिर चार्ज इस प्लेट से इस प्लेट पे जाएगा, फिर ऐसे जाएगा और फिर ऐसे जाएगा और चार्ज यहां पे आएगा। बेटा बेटा ध्यान से सुनना, चार्ज हमेशा हायर से लोअर पे जाता है, तो अगर इधर देखा जाए तो क्या ये हायर पोटेंशियल पे होगा और ये प्लेट लोअर पोटेंशियल पे होगी? ये वाली प्लेट हायर पोटेंशियल पे, लोअर पोटेंशियल पे। बेटा यहां पे देखो चार्ज ऐसे जा रहा है, यहां पे हायर पोटेंशियल था, ये लोअर पोटेंशियल था, कोई बात नहीं, बैटरी तो सप्लाई करती है वैसे भी उसका, है ना। अब जरा गौर फरमाना, ध्यान से सुनना, बैटरी को छोड़ दो, इसको देखो Capacitor को, ये वाला Capacitor C1 हो जाएगा, ये वाला Capacitor C2 होगा। इस पे पोटेंशियल ड्रॉप कितना निकाले बेटा, पहली चीज तो ये समझो पोटेंशियल ड्रॉप है क्या। अगर मैं बात करूं बेटा पोटेंशियल ड्रॉप की, तो it is actually initial potential minus final potential, minus final potential. ठीक है, इनिशियल कौन होगा, फाइनल कौन होगा बेटा? सर्किट में देखो चार्ज कहां से कहां जा रहा है, चार्ज ए वाली प्लेट से बी वाली पे जा रहा है, चार्ज ए वाली प्लेट से बी वाली प्लेट पे जा रहा है। तो बेटा अगर चार्ज ए वाली प्लेट से बी वाली पे जा रहा है तो यहां पे potential at the plate A minus potential at the plate B हो जाएगा, it is the potential drop.
अंतर समझ रहे हो दोनों में? अगर ये चार्ज ए से बी जा रहा है तो पोटेंशियल ड्रॉप होगा VA माइनस वीबी। और अगर मैं बात करूं पोटेंशियल डिफरेंस की तो अंतर समझो बेटा, क्या है अंतर। अगर मैं बात करूं पोटेंशियल डिफरेंस की तो बेटा डिफरेंस में होता है फाइनल माइनस इनिशियल। अगर मैं बोलूं डिफरेंस तो it is final minus initial, अगर मैं बोलूं ड्रॉप तो वो होता है इनिशियल माइनस फाइनल। तो यहां पे हो जाएगा वीबी माइनस का वीए। ये क्या है बेटा? पोटेंशियल डिफरेंस है। ये क्या होगा? पोटेंशियल डिफरेंस हो जाएगा ये। तो पोटेंशियल डिफरेंस की अगर हम बात करें तो it is VB minus VA, क्योंकि फाइनल माइनस इनिशियल करते हैं उसमें, फाइनल माइनस इनिशियल करते हैं उसमें। लेकिन अगर मैं बात करूं पोटेंशियल ड्रॉप की तो होता है इनिशियल माइनस फाइनल, तो इनिशियल माइनस फाइनल करके पोटेंशियल ड्रॉप निकालोगे। दिखते दोनों एक जैसे ही है लेकिन भावनाएं दोनों की अलग अलग है। ये भी डेल्टा वी से लिखोगे, ये भी डेल्टा वी से लिखोगे, लेकिन कंफ्यूज मत होना। हम बात करेंगे पोटेंशियल ड्रॉप की। हम किसकी बात करेंगे बेटा? पोटेंशियल ड्रॉप की बात करेंगे। तो अभी क्वेश्चन आएगा तो ऑटोमेटिकली आप चीजें समझ जाओगे। तो इसके अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप आएगा बेटा कितना? प्लस का V1, इसके अक्रॉस आएगा प्लस का V2, क्योंकि फाइनल इनिशियल माइनस फाइनल करोगे तो पॉजिटिव आएगा। यहां पे आएगा माइनस का V। तो बेटा कहानी कहती है कि इस सर्किट में V1 प्लस का V2 माइनस का V should be equal to zero, तो V1 प्लस का V2 V के बराबर होना चाहिए। क्या ये बात हम पहले भी करते थे बेटा कि V बराबर V1 प्लस V2 होगा, V बराबर V1 प्लस V2 होगा, क्या ये हम पहले भी करते थे? तो किरचॉफ लॉ से भी ये वाली बात आ रही है। इधर पोटेंशियल ड्रॉप प्लस का V1, इधर पोटेंशियल ड्रॉप प्लस का V2, यहां पे पोटेंशियल ड्रॉप माइनस का V। बेटा देखो चार्ज के फ्लो में चलो, चार्ज के फ्लो में चलो, चार्ज के फ्लो में चलो, चार्ज के फ्लो में A ये B, तो बेटा VA माइनस VB यहां पे नेगेटिव हो जाएगा। यहां पे अगर आप ड्रॉप निकालोगे तो नेगेटिव आएगा, तो माइनस का V लिख दिया। तो प्लस का V1 प्लस का V2 माइनस का V should be equals to zero, क्योंकि किरचॉफ अंकल का लूप लॉ यही कहता है नेट पोटेंशियल ड्रॉप जीरो होता है। तो बेटा यहां से V1 प्लस V2 V होता है, ये हम तो पहले भी जानते थे, लेकिन यही चीज हमने प्रूव कर दी किससे? किरचॉफ लॉ से। मतलब किरचॉफ लॉ सही बोल रहे हैं, एक प्रमाण मिल रहा है हम लोगों को, ये प्रमाण हमें मिल रहा है, ये बता रहा है कि किरचॉफ लॉ जो है बिल्कुल सही है, कोई गलती नहीं है उसमें। तो सवाल करोगे तो ऑटोमेटिकली समझ आ जाएगा। बाकी इसमें कुछ अगर तुम्हें लिखना है तो देख लो बेटा, इसमें अगर तुम कुछ देखना चाहते हो, कुछ लिखना चाहते हो किरचॉफ लॉ में, तो उसको जल्दी से देख लीजिए, क्योंकि फिर इसके बाद हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे आगे। किया नोट सभी ने? ठीक है बेटा, चलिए आगे बढ़ते हैं। कुछ अलग अलग एलिमेंट्स आएंगे तो उनका जरा गौर फरमाइएगा। जैसे बैटरी आ जाए तो सपोज करो यहां पे ऐसे बैटरी लगा रखी बेटा, अगर चार्ज का फ्लो यहां पे है तो बेटा वो क्या होगा, यहां से यहां चली जाएगी। अगर चार्ज का फ्लो यहां पे है तो बेटा वो यहां से यहां जाएगी, ठीक है। दोनों केस में पोटेंशियल ड्रॉप निकालते हैं। इसमें अगर मैंने डेल्टा वी, यहां मैं क्या निकाल रहा हूं बेटा, ड्रॉप निकाल रहा हूं, तो होता है बेटा इनिशियल माइनस फाइनल, ड्रॉप होता है इनिशियल माइनस फाइनल। इनिशियल बेटा चार्ज के फ्लो में देखो, चार्ज के फ्लो में देखो, चार्ज के फ्लो में इनिशियल है हायर पोटेंशियल पे, फाइनल है लोअर पोटेंशियल पे, हायर माइनस लोअर पॉजिटिव आता है बेटा, प्लस का वी हो जाएगा। अगर यहीं पे मैं ड्रॉप निकालूं सेकंड वाले केस में तो वो भी क्या होता है, इनिशियल माइनस फाइनल होता है बेटा। ड्रॉप अगर मैं निकालूं इन सेकंड केस तो वो क्या होगा, initial minus final. Initial minus final, lower से हायर पे जा रहे हो, लोअर से हायर पे जा रहे हो, इनिशियल माइनस फाइनल बेटा लोअर माइनस हायर नेगेटिव। अगर आपको बैटरी का पोटेंशियल we दे रखा होगा तो आप क्या सॉल्व नहीं कर पाएंगे इसको, ड्रॉप। वैसे ही capacitor की कहानी बेटा, ये capacitor, ये capacitor, अगर प्लेट चार्ज इधर जा रहा है तो ये हायर पोटेंशियल पे लोअर पोटेंशियल पे, ठीक है। चार्ज अगर इधर जा रहा है तो ये हायर पे लोअर पे, उसके हिसाब से आप चीजों को डिफाइन कर पाओगे फिर। और मान लो कोई सर्किट ऐसा मिल जाए जिसमें capacitor का ये हायर पोटेंशियल, ये लोअर पोटेंशियल और चार्ज इधर जा रहा हो तो मिल सकता है ऐसा केस भी हमें। तो बेटा इस केस में बोलो तो डेल्टा वी ड्रॉप, यहां पे ड्रॉप कितना आएगा सर, वही बात होगी। ड्रॉप अगर निकालना चाहो तो क्या करते हैं, initial minus final, initial higher पे है, फाइनल वाला लोअर पे है, तो ये हो जाएगा कितना, मान लीजिए इसका कैपेसिटेंस सी है तो it is given by Q by C plus का, और यहां पे डेल्टा वी ड्रॉप अगर निकालूं तो it is given by minus का क्यू बाई सी। बड़ा सिंपल सी कहानी बेटा। अरे Q equals to C V होता है ना बेटा, तो V equals to Q by C होता है। तो इसमें चार्ज आ रहा है Q, लेकिन ये पॉजिटिव में है, यहां पे ड्रॉप निकालना है, initial minus final, initial minus final, initial वाला लोअर पे है, फाइनल वाला हायर पे है, तो lower potential minus higher potential is the negative value. Same कहानी आप रेजिस्टर के साथ भी करोगे, किरचॉफ लॉ हम रेजिस्टर्स के लिए भी पढ़ते हैं। मान लीजिए इधर ऐसे कहानी हुई और करंट आता है चार्ज की जगह, इसमें इसमें चार्ज की जगह बेटा क्या आ जाता है, करंट आ जाता है। तो यहां पे अगर मैं ड्रॉप की बात करूं तो बेटा drop is given by plus का I R, where R is the resistance of the resistor. और अगर मैं डेल्टा वी ड्रॉप यहां पे निकालूं इस केस में तो it is given by minus का I R. तो drop is the initial minus final. आप हमेशा चार्ज के फ्लो के डायरेक्शन को देखो या फिर आप सिर्फ करंट के फ्लो के डायरेक्शन को देखो तो काम बन जाएगा आपका।
ठीक है, करंट के फ्लो के डायरेक्शन को देखो सिर्फ आप लोग, और कुछ मत देखो। करंट कहां फ्लो कर रहा है, चार्ज कहां फ्लो कर रहा है, बस वो देखो। उसके बाद आपको पता चलेगा किसको इनिशियल लेना है। चार्ज जा रहा है तो बेटा कहां से कहां गया, यहां से यहां गया ना, तो ये इनिशियल ये फाइनल। चार्ज जा रहा है, यहां से यहां गया ना, ये इनिशियल ये फाइनल। चार्ज जा रहा है, इधर से इधर आया, ये इनिशियल ये फाइनल। इधर से उधर जा रहा है, इनिशियल फाइनल। बात समझते हो? ये अलग अलग एलिमेंट्स में आप पोटेंशियल ड्रॉप निकाल सकते हो ऐसे करके। क्लियर है ये बातें? क्वेश्चन कर पाओगे इसके बाद? पहले ही देख लो जल्दी से, फिर क्वेश्चंस पे आते हैं हम लोग। Got it? सवालों का सिलसिला शुरू किया जाए। अरे यार ये फ्लो कैसे यूज करने किरचॉफ लॉ, क्वेश्चन से बताता हूं, क्वेश्चन से बताऊंगा मैं। In the circuit shown in figure the potential difference across 3 microfarad capacitor. बेटा वो 3 माइक्रोफैरेड वाले पे कितना पोटेंशियल का डिफरेंस आएगा ये आपको बताना है। तो यार ये क्वेश्चन तो हलवा सा था, इसको क्या ही करे सर, है ना। ये क्वेश्चन तो हलवा सा आपने दे दिया, इसका क्या ही करें हम लोग भी, ये वाला तो हो जाएगा, है ना। चलो अब आपकी इच्छा श्रद्धा है, आपको इसको किरचॉफ लॉ से करना है, कैसे करना है। जब तक वो मेंशन नहीं करता तो आप फ्री हो बिल्कुल। या तो मैं तुम तुम बोलो तो मैं एक काम कर सकता हूं, ये जो क्वेश्चन हमने किया था पहले ये वाला, इसको भी कर सकते हैं किरचॉफ लॉ से, क्योंकि क्लोज लूप बन रहा है यहाँ पे भी, है ना। तो पहली चीज इंपॉर्टेंट ये है कि आपका किरचॉफ लॉ वही वैलिड है जहां पे क्लोज लूप बनता है। तो आपको चेक करना पड़ेगा क्लोज लूप कहां बनता है। पहले तो इन दोनों का क्या करें हम लोग, एक काम करते हैं सर, इन दोनों का निकालते हैं कॉम्बिनेशन। तो सर्किट इस प्रकार से बनेगा कुछ। हमें क्लोज लूप दिखना चाहिए बेटा, किरचॉफ लॉ लगाने के लिए क्लोज लूप जरूरी है। तो मैंने बोल दिया साहब मान लो यहां से क्यू चार्ज निकल रहा है, तो ये क्यू चार्ज इसमें गया, ये क्यू चार्ज का बंटवारा हुआ, Q1 इसमें चला गया, Q2 इसमें चला गया। तो from the junction law, junction law के तहत Q is equals to Q1 plus Q2, किसी भी जंक्शन पे आने वाला बराबर जाने वाला होता है। तो आने वाला है Q, जाने वाला है Q1 plus Q2, तो Q बराबर Q1 plus Q2 हो गया जंक्शन लॉ से। बेटा 3 और 6 का मैंने क्या किया, 3 और 6 का आपने कर दिया सर पैरेलल कॉम्बिनेशन। तो 3 और 6 का पैरेलल कितना होता है बेटा, 3 प्लस 6 माइक्रोफैरेड, बोले तो 9 माइक्रोफैरेड। बैटरी लगा रखी है 12 वोल्ट की। अब क्या ये क्लोज लूप दिख रहा है आप लोगों को? क्या बेटा आपको क्लोज लूप दिख रहा है? हाँ सर बिल्कुल दिख रहा है। पोटेंशियल निकालते हैं। देखो बेटा ध्यान से सुनना, पहले आप ऐसे क्वेश्चंस को कितने कॉम्प्लिकेटेड तरीके से करते थे, अब आप इसको फिर से इक्विवेलेंट बनाओगे, फिर से इक्विवेलेंट बना के आप निकालोगे टोटल चार्ज जो फ्लो कर रहा है, फिर आप इससे इसका पोटेंशियल निकालोगे, जो पोटेंशियल इस पे आएगा वही पोटेंशियल इधर होना चाहिए। बात समझ रहे होंगे शायद आप लोग मेरी।
इसके अक्रॉस पोटेंशियल आ जाएगा बेटा V1 और इसके अक्रॉस आ गया पोटेंशियल V2। ये V2 पोटेंशियल 3 माइक्रोफैरेड पे भी होगा और यही V2 पोटेंशियल 6 माइक्रोफैरेड पे भी होगा, because both are in the parallel combination. दोनों के दोनों क्या है बेटा, पैरेलल कॉम्बिनेशन पे। तो ये V2 पोटेंशियल 3 माइक्रोफैरेड पे भी है, यही V2 पोटेंशियल 6 माइक्रोफैरेड पे भी है। इसके ऊपर पोटेंशियल आ रहा है V1, इस पे आ रहा है बेटा V2 और यहाँ पे बैटरी का है 12 वोल्ट। जरा चार्ज को फ्लो कराते हैं, उसके बाद पोटेंशियल ड्रॉप निकाल लेंगे। साहब चार्ज यहां से निकला, ये positive plate negative plate, charge की टेंडेंसी हमेशा वो हायर से लोअर पे जाती है, हायर से लोअर पे जाता है। तो चार्ज आया यहां पे, इधर आया और सर्किट कंप्लीट करके गया। तो बेटा is this the path, is this the path of the charge? बिल्कुल सर। क्या ये आपको क्लोज लूप दिख रहा है? बिल्कुल दिख रहा है सर। तो अगर आपको ये क्लोज लूप दिख रहा है तो अब आपके लिए काम बहुत आसान हो गया। आपके लिए किरचॉफ लॉ लगाइए। इधर पोटेंशियल ड्रॉप की बात करें तो ये आ जाएगा प्लस का V1, इधर बात करें प्लस का V2 और यहां बात करें माइनस का 12 शुड बी 0। तो V1 प्लस का V2 12 होता है, ये बात तो हम भी जानते हैं सर। रही बात इसकी, किसकी, उधर, तो क्या करें अब, V2 निकालना चाहते थे हम लोग, तो चार्ज मिल जाता तो मजा आ जाता है ना, तो चार्ज तो निकालना ही पड़ेगा ओवरऑल तब भी आपको। तो एक काम करते हैं, किरचॉफ लॉ लगाया, किरचॉफ लॉ से हमें कुछ फायदा मिला नहीं मिला, नहीं मिला, चलो कोई बात नहीं। तो V1 की जगह पे, V1 की जगह पे Q बाय C1 और V2 की जगह पे Q बाय C2 कर देते हैं। Q divide by C1 plus Q divide by C2 should be equals to 12। हम्म बेटा C1 की जगह 4.5, सो 10 Q divide by 45 प्लस का 1 by 9 Q should be equals to 12। LCM I think 45 ही आने वाला है, तो यहाँ पे 10 Q प्लस का यहाँ पे 5 Q should be equals to 12, so 15 Q should be equals to 12 multiply by 45। बेटा एक बात का ध्यान रखना, अभी मैंने माइक्रो को नहीं छेड़ा है, माइक्रो को मैंने कहीं पे भी नहीं छेड़ा, सी की जगह माइक्रो माइक्रो पुट करते हुए चलना, माइक्रो में ही आंसर आएगा आगे। 5 3 15, 5 9 45 एंड 3 3 9, सो क्यू का वैल्यू बनेगा 36 माइक्रोकूलम। क्यू का वैल्यू आ गया 36 माइक्रोकूलम और 36 माइक्रोकूलम को अगर मैं यहां पुट कर दूं तो V2 का वैल्यू मिल जाएगा 36 डिवाइड बाय 9 यानी कि 4 वोल्ट। तो बेटा आंसर क्या आ रहा है यहां पे, 4 वोल्ट। आंसर क्या आएगा, 4 वोल्ट पक्का, देख लो एक बार जल्दी से। 9 4 सा 36, बिल्कुल सर 4 वोल्ट ही बनता है। ऑप्शंस में सारे जीरो एक्स्ट्रास आ गए क्या? ओहो चलो कोई बात नहीं।
36 36 36, हाँ बिल्कुल। तो इसको मैं एक बार सही कर देता हूँ, आपके ऑप्शंस मैच करा देता हूँ, कोई बात नहीं। क्वेश्चन वालों को भ्रम हो गया होगा, या तो हो सकता है क्वेश्चन में एक डाटा एक्स्ट्रा मैंने निकाल दिया होगा, ठीक है। तो इसका answer will be 4 volt. Answer जो बनेगा बेटा कितना बनेगा, 4 वोल्ट का बनेगा। आई होप अभी बात समझ आती है आपको। तो 3 माइक्रोफैरेड का Capacitor था, हमने कोशिश करी किरचॉफ लॉ लगाने की, लेकिन पता चला बाद में ये तो बड़े आसानी से ही हो गया था, बिना किरचॉफ लॉ के भी सॉल्व हो गया है ना। कोई बात नहीं, मायूस मत हो, अगला सवाल किरचॉफ पे ही है, अगला सवाल किरचॉफ पे ही होगा, तो मायूस बिल्कुल भी मत होना, ठीक है। ये वाला आ गया गलती से, कोई बात नहीं, माफ करो मुझे भी और इस क्वेश्चन को भी। अगला वाला पक्का किरचॉफ से करेंगे, ठीक है। वैसे किरचॉफ लगाने की कोशिश करी, ये जो आप इक्वेशन डायरेक्टली लिखते थे किरचॉफ से ही आई, लेकिन ठीक है कोई बात नहीं, इतना मजा नहीं आया इसमें ना। चलो ठीक है, इसको छाप लो बेटा जल्दी से, फिर आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखेंगे फिर। बढ़े आगे, ओके बेटा अगला सवाल, हाँ ये पक्का किरचॉफ पे होगा। बोला गया है कि 5 Capacitor जो कि कनेक्टेड है, आपको दिख रहे हैं, सारे के सारे capacitors दिख रहे होंगे, और इनिशियली ये स्विच को ओपन करके रखा है। जैसे स्विच को आप क्लोज करोगे चार्ज का फ्लो होगा बेटा यहाँ पे, and when switch S is closed steady state is obtained, the potential difference between the points M and N, M और N के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस निकालना आपको, M और N के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है। तो स्विच को क्लोज किया, चार्ज फ्लो होगा, बड़ी बैटरी से चार्ज का फ्लो करवाना, छोटी बैटरी से नहीं, बड़ी बैटरी से चार्ज का फ्लो कराना। तो देखो बेटा क्या पोटेंशियल का डिफरेंस आता है between the point M and N, जल्दी से निकालो इसका आंसर। हाँ भाई ट्राई किया सभी ने, क्या किया सर, हमने स्विच को क्लोज कर दिया। बेटा जैसे स्विच को क्लोज किया, जैसे स्विच को क्लोज किया, दो बैटरी 7 वोल्ट की, 31 वोल्ट की, यार ये दोनों का पॉजिटिव टर्मिनल ऊपर की तरफ, क्या करें सर ऐसे सिचुएशन में, दोनों का पॉजिटिव टर्मिनल एक साइड ही आ रहा है सर, कैसे करेंगे अब चार्ज का फ्लो। तो बेटा मेजोरिटी में कौन बड़ा, कौन, ये, ये चार्ज को भेजेगा जो कि आगे फ्लो करेगा। इसने बोला भाई 7 वोल्ट वाले तू चुपचाप बैठ जा, ठीक है, हम बड़े हैं, हम चार्ज का फ्लो करेंगे। तो चार्ज वहां से निकला, इस वाले में चार्ज क्यू जाएगा, इस वाले में चार्ज क्यू जाएगा, इस वाले में भी क्यू जाएगा, यहां से होते हुए ये पूरा पाथ फॉलो करेगा बेटा वो, यहां से होते हुए इस पे भी चार्ज क्यू और इस पे भी चार्ज क्यू, और ये कहानी चलती जाएगी। चलिए बेटा क्लोज लूप दिख रहा होगा आप लोगों को, बिल्कुल दिख रहा है साहब। तो यहां पे इसके अक्रॉस पोटेंशियल मैंने बोल दिया V1, यहां पे V2, यहां पे V3, इधर इसके ऊपर पोटेंशियल V4 और इसके V5। अच्छा बेटा एक बात बताओ, चार्ज क्या हायर से लोअर जाता है? चार्ज इधर जा रहा है ना, इधर, तो जो डायरेक्शन में जाएगा वो हमेशा हायर से लोअर पे जाता है। फिर इधर आया, फिर बेटा चार्ज इधर जा रहा है, इधर जा रहा है, तो यहां पे हायर होगा, यहां लोअर होगा। फिर से चार्ज देखो इधर गया, यानी हायर से लोअर की तरफ गया। बैटरी को देख के मत बनाना, चार्ज के फ्लो के हिसाब से बनाइए। तो बेटा using the Kirchhoff's law, using मैंने स्पेलिंग गलत लिख दी होगी शायद, है ना, तो देख लेना तुम लोग एक बार, किरचॉफ की स्पेलिंग कहीं गलत तो नहीं लिख दी मैंने। हाँ जी बेटा, किरचॉफ लॉ लगाया तो सबसे पहले इसके अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप, ड्रॉप कितना, प्लस का V1, तो प्लस का V1, दूसरे के अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप प्लस का V2, तीसरे में पोटेंशियल ड्रॉप प्लस का V3, यहां पे देखो बेटा तो प्लस का 7, यहां पे देखो तो प्लस का V4, और यहां देखो तो प्लस का V5, और यहां देखो तो ड्रॉप कितना है बेटा, माइनस का 31, माइनस का 31 should be equal to 0। मेरे बच्चे यहां पे V1 प्लस का V2 प्लस का V3 प्लस का V4 प्लस का V5 should be equal to 28। बेटा ये सही बात है क्या, गलत लिख दिया क्या मैंने? 24 होना चाहिए ना, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 सही है। हम्म बेटा V1 की जगह Q बाई C लिख दूं क्या? So it is Q divide by C1 plus Q divide by C2 plus Q divide by C3 plus Q divide by C4 plus Q divide by C5 should be equals to 24। अच्छा बेटा C1 कितना, 4 माइक्रोफैरेड का, C2 कितना, 2 का, ये देखो ये C1, C2, C3, C4, C5 है ना। तो ऐसा करके जब इनकी वैल्यूज पुट करोगे तो आपको पता चलेगा टोटल कितना चार्ज फ्लो कर रहा था। तो आओ जरा अगले पेज पे करते हैं इसको। सो Q divided by C1 की जगह बेटा मैं क्या लिखूं, C1 की जगह लिखा 4 plus Q divide by 2 plus Q divide by 4 plus Q divide by 6 plus Q divide by 1.2। Check कर लेते हैं एक बार, सही लिखा है क्या मैंने? Two, uh, four two four six one point two, four two four six one point two equals to twenty four. LCM क्या आएगा बेटा, ये पॉइंट हटाया, ऊपर 10 आया और टू सिक्स ट्वेल्व, टू फाइव टेन हो गया, ठीक है। तो 2 4 6 का एलसीएम, आई थिंक एलसीएम तो 6 ही बनने वाला है बेटा, इसका एलसीएम तो 6 ही बनेगा, कुछ भी कर लो, नहीं 12 बन रहा है यार, दो पार बारह, बारह एलसीएम आ रहा है, चलो ठीक है। तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, थ्री क्यू प्लस का टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, सिक्स क्यू प्लस का थ्री क्यू प्लस का टू क्यू प्लस का, अ, ten Q should be equal to 24। बेटा एलसीएम लेना तो आता है ना सभी को, है कि मेरी तरह से डब्बे बना के सॉल्व कर रहे थे तुम लोग भी एलसीएम के लिए? एलसीएम लेना आता है ना कि वैसे डब्बा बना के तुम भी सॉल्व करते हो? बेटा एलसीएम 12 आया, उसके बाद फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व होते हैं तो थ्री क्यू हो जाएगा, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व होते हैं तो सिक्स क्यू हो जाएगा, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व तो थ्री क्यू, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व तो टू क्यू, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, टू फाइव ज़ा टेन, अरे सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व और टू फाइव ज़ा टेन, सॉल्व किया बेटा कितना होगा, छह तीन नौ, ओहो सर तीन दो पांच छह ग्यारह बारह तेरह चौदह, चौदह और दस, twenty four Q divide by twelve should be equals to twenty four. So Q का वैल्यू बनेगा बेटा बारह माइक्रो कूलम। बेटा माइक्रो कूलम क्यों लगाया मैंने, क्योंकि सर सारे capacitors जो थे वो माइक्रोफैरेड में थे, सारे के सारे capacitors हमें माइक्रोफैरेड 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 में मिल रहे हैं और वोल्टेज हमें मिल रहा था सिर्फ वी में। तो बेटा वो माइक्रो साथ साथ चलता जाता है और आपने अभी तक निकाला टोटल चार्ज। आपने क्या निकाले बेटा, टोटल चार्ज 12 माइक्रोकूलम का। पॉइंट ये है कि आपको पोटेंशियल ड्रॉप निकालना था, <clears throat> तो मैं सर्किट को दोबारा बना देता हूं। एक capacitor यहां पे, उसके बाद पॉइंट एम, एक capacitor यहां पे, एक capacitor और यहां पे, और यहां पे एक बड़ी वाली बैटरी। यहां का स्विच था वो हमने क्लोज कर दिया था, यहां छोटी वाली बैटरी, यहां एक capacitor, यहां एक capacitor, and this the point. 31 volt, 7 volt, यहां पे पॉइंट एन है और हमें फाइंड करना है potential difference between the points M and N. The potential difference between the points M and N, M और एन के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस बताइए कितना होगा। तो सर एम से लेके एन के बीच में पोटेंशियल का डिफरेंस कितना आ सकता है वो देखना है। एम से लेके एन के बीच में हम्म क्या करें। देखो बेटा क्या होता है ना कि तुम्हें पता है यहां पे पॉजिटिव है या नेगेटिव है, ये पॉजिटिव है ये नेगेटिव है, ये पॉजिटिव है ये नेगेटिव है, और फाइनली एन पे आ जाओगे। एक काम ना कर ले क्या, एम से चलना शुरू करते हैं और एन तक पहुंचते हैं। तो बेटा मैंने बोला potential at the point M, फिर इस पे ड्रॉप देखा प्लस का वी, कौन सा वाला था, ये V1 था, ये V2 था, ये V3 था बेटा, ये V4 था, ये V5 था। तो मैं इधर की तरफ चलना शुरू किया तो मैं बोला सर इधर से चल के एन पे खत्म करते ले जाके, तो वीएम प्लस का V3 plus का 7 प्लस का V4, और बेटा यहां पे एन वाला जो आएगा वो बराबर में कर देना। ये एम इधर चला जाएगा तो V3 कितना था, V3 कितना था, Q divide by C3 plus का 7 प्लस का Q divide by C4 should be equals to Vn minus का वीएम। बेटा ये क्या हो गया, पोटेंशियल डिफरेंस। डिफरेंस बोला तभी तो फाइनल माइनस इनिशियल हुआ है बेटा, डिफरेंस बोला तभी तो फाइनल माइनस इनिशियल। इनिशियली कहां थे आप लोग, एम पे थे, फाइनली कहां आना था, एम पे, एन पे आना था। बेटा यहां पे हमने क्या लिखा, Vn minus Vm, final minus initial.
Q की वैल्यू 12, तो 12 बटा C3 की वैल्यू कितनी थी, 4 प्लस का 7 प्लस का 12 बटा 6, it will be delta V। Four three jar twelve, six to jar twelve, और कितना बनता है, सात तीन दस दो बारह, तो बेटा 12 वोल्ट बनता है यहां पे डेल्टा वी। कितना बनता है बेटा डेल्टा वी, 12 वोल्ट, वो भी कौन सा वाला, पॉजिटिव का। सो, यहां पे डेल्टा वी कितना बनता है, 12 वोल्ट बन रहा है, जो 12 वोल्ट मुझे मिलेगा डी ऑप्शन में। तो this is the right answer, this is the right answer बेटा। क्लियर है ये बातें सभी को? पक्का सच में लगाया किरचॉफ लॉ, मजा आया क्या? छाप लो जल्दी से। पता चला एम और एन के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस कैसे निकालने का है। एम से शुरू करो बराबर कर दो एन के, एम से शुरू करो बराबर कर दो एन के, खत्म कहानी बस। ठीक है, छाप लिया सभी ने। इधर आओ बेटा, मेन कहानी तो यहीं से शुरू होती है। ये वाली बात पता होनी चाहिए आपको कैसे लिखा। अच्छा, कुछ बच्चे सोच रहे होंगे सर आपने इधर से सर्किट लिया, क्यों ना आप सर्किट ऐसा ले लेते इधर से। हाँ ले लो, कोई दिक्कत नहीं, मुझे कोई आपत्ति नहीं है बेटा। यहां पे पॉजिटिव, यहां नेगेटिव, यहां पॉजिटिव, यहां नेगेटिव, ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव, और यहां पे पॉजिटिव, ये नेगेटिव। चाहो तो इस डायरेक्शन में फ्लो करके भी चल जाओ एन पॉइंट पे, वो आपकी इच्छा श्रद्धा, मैं मना नहीं करूंगा, वो आपकी इच्छा श्रद्धा है। आप चाहो तो इधर से घूम के जाओ एम से लेके एन तक, या फिर इधर से घूम के जाओ, वो तुम्हारी मर्जी, मैं नहीं रोकूंगा उस पर बिल्कुल भी। लेकिन साइन कन्वेंशन का ध्यान रखना, आप जा रहे हो अपोजिट में, ड्रॉप आएगा, initial minus final, initial minus final, negative लेके हुए चलना, इनिशियल माइनस फाइनल, नेगेटिव लेते हुए चलना, आंसर तब आएगा। तो साइन कन्वेंशन फॉलो करना है, बाकी आपकी मर्जी है, आप कोई सा भी रास्ता चूज कीजिए, आंसर सेम आएगा। ओके बेटा, क्लियर है ये बातें सभी को? तो आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगला सवाल देख लेते हैं। अगला सवाल बोलता है calculate the charge on the 2 microfarad capacitor. ये रहा बीच में 2 माइक्रोफैराड का capacitor, दोनों तरफ 10 वोल्ट 10 वोल्ट की बैटरी लगी हुई है, और आपको चार्ज कैलकुलेट करना है कितना होगा। तो बेटा क्लोज लूप दिख रहे हैं हम लोगों को, तो क्लोज लूप के तहत हम क्या करेंगे, यहां पे चार्ज निकालने की कोशिश करेंगे। ऐसे क्वेश्चन अगर तुम्हें दिख जाए तो मान लीजिए ना यहां से चार्ज निकलेगा साहब Q1, मान लो ये Q1 charge इधर जाएगा, ये इधर आया Q1, यहां से चार्ज निकाल दीजिए Q2, ठीक है साहब निकाल दिया यहां से चार्ज Q2, ये Q2 charge इधर जाएगा, बिल्कुल जाएगा साहब, ये दोनों मिलके इधर जाएंगे given by Q3, such that from the junction law, from junction law, बेटा जंक्शन लॉ के हिसाब से क्या Q3, Q3 बराबर होगा Q1 plus Q2 के? बोलो हाँ कि ना? तो फिर ये Q3 यहां जाएगा और इसका बंटवारा हो जाएगा, यहां चला जाएगा Q2 और यहां चला जाएगा Q1।
अच्छा जी, ठीक है साहब, समझ गए। आपको क्या फाइंड करना है? आपको यही तो फाइंड करना है कि कितना होगा। आपको Q3 का वैल्यू निकालना है बेटा। तो साहब एक काम करें क्या, पहले Q1 और Q2 निकाल लें क्या? देखो कोशिश क्या करो जितने कम वेरिएबल हो उतना मजा आ जाए। वो तो मैंने नाम दे दिया Q3 का, लेकिन अगर आप यहां पे Q1 plus Q2 करोगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। कोशिश करना कम से कम वेरिएबल हो सके आपके पास में, जितने कम वेरिएबल होंगे उतना ज्यादा फायदा आपको मिलेगा। तो आप Q3 ना देके इसको सिंपली Q1 plus Q2 ही लिखिएगा, क्योंकि सेकंड 2 माइक्रोफैरेड पे जो चार्ज जाएगा वो Q1 plus Q2 जाएगा। ज्यादा वेरिएबल होने से ज्यादा इक्वेशंस निकालनी पड़ती है, वो हमारे लिए फिर टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा। तो अब मैं यहां पे लूप दिख रहा है A B C D E और F। तो बेटा A B C D वाला लूप दिख रहा है सभी को, और सिमिलरली यहां पे E C D F वाला लूप। तो बेटा दो लूप है, दोनों लूप में सॉल्व करना शुरू करते हैं। मैं सॉल्व करता हूं यहां पे, इसको नाम दे देता हूं लूप नंबर वन, इसको नाम दिया लूप नंबर टू। तो मैं सॉल्व करने जा रहा हूं लूप नंबर वन को, किरचॉफ लॉ लगाऊंगा, मैं किरचॉफ लॉ लगाऊंगा, पहले बोल रहा हूं मैं। सॉल्विंग लूप नंबर वन, बेटा क्या सॉल्व किया, पता चला सर चार्ज जा रहा है, ये पॉजिटिव पार्ट, ये नेगेटिव पार्ट, यहां पे चार्ज पॉजिटिव नेगेटिव, बेटा बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल नेगेटिव टर्मिनल, ये बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल नेगेटिव, चार्ज यहां से यहां जा रहा है तो ये पॉजिटिव ये नेगेटिव। चलिए भाई बहुत ही शानदार। तो मैंने सॉल्व करना शुरू किया, कहीं से भी चलो, ए से चले, सबसे पहले माइनस का टेन वोल्ट पोटेंशियल ड्रॉप, बेटा इनिशियल माइनस फाइनल। आगे चले तो प्लस का इनिशियल माइनस फाइनल, तो हो जाएगा ये Q1 divide by C, Q1 divide by one. फिर इधर आए फाइनल इनिशियल माइनस फाइनल, तो प्लस का Q1 plus Q2 divide by two should be zero. बेटा किसी भी क्लोज लूप में जो नेट पोटेंशियल ड्रॉप होता है वो जीरो कर दिया, ये माइनस का टेन उधर चला जाएगा, so Q1 divide by one plus Q1 plus का Q2 divide by two should be equals to ten. तो बेटा इसको सॉल्व किया है, एलसीएम वगैरह लिया, टू आ जाएगा यहाँ पे, one two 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 three Q one plus का Q two, three Q one plus का Q two divide by two should be equals to ten. So three Q one plus का क्यू टू बराबर होना चाहिए ट्वेंटी के। बोलो सही बात है क्या? मुझे तो Q1 plus Q2 की वैल्यू चाहिए, मजा आ जाएगा। पहला ही क्वेश्चन नंबर मार्क कर दिया मैंने बेटा। सबसे पहले लूप वन को सॉल्व किया, यहां से ए से चलना शुरू करा, ए से चला potential drop across the battery, drop मतलब initial minus final, initial lower पे है, फाइनल हायर पे है, नेगेटिव आंसर आएगा तो माइनस का टेन वोल्ट। फिर आगे गया, Drop initial minus final, initial higher पे है, फाइनल लोअर पे, पॉजिटिव आंसर आएगा तो प्लस का V, बेटा Q बाई C होता है, अरे V equals to Q by C होता है ना, तो यहां पे लिखा Q1, इस पे चार्ज क्योंकि Q1 जा रहा था, Q1 divide by 1 microfarad plus बेटा यहां पे आए, इधर घूम के इधर आए फिर से, initial minus final positive value आएगी, प्लस का Q1 plus Q2 charge है, divide by 2 should be equal to 0, close loop complete हो गया। पहले तो हमने लूप नंबर 1 को सॉल्व किया, अब यही काम हम करेंगे फॉर द लूप नंबर 2। तो सेम काम अब आप लूप 2 के लिए सॉल्व करने जा रहे हैं बेटा, तो सॉल्विंग फॉर लूप 2, बेटा लूप नंबर 2 को सॉल्व किया, मैं एक बार रीड्रॉ कर देता हूं इसको। तो 10 वोल्ट 5 माइक्रोफैरेड, 10 वोल्ट 5 माइक्रोफैरेड 2 माइक्रोफैरेड, चार्ज जाएगा Q2 यहां से माइनस प्लस माइनस। हाँ जी बेटा, तो चलिए भाई दिमाग लगाते हैं, इस पे चार्ज आएगा Q1 प्लस Q2। हाँ चलिए दिमाग लगाया है, सबसे पहले हमने कहीं से भी चलना शुरू कर दो, यहां से चलना शुरू कर दो, यहां गए प्लस का, प्लस का, अ, Q2 divided by 5 plus का Q1 plus Q2 divided by 2, और यहां पे आए ये माइनस ये प्लस, तो माइनस का 10 equals to 0। So Q2 divide by 5 plus Q1 plus Q2 divide by 2 should be equals to 10। बेटा 5 और 2 का एलसीएम भी 10 ही होता है जहां तक मुझे याद है, 5 और 2 का एलसीएम भी 10 ही आएगा। सो 2Q2 प्लस का, अ, 5Q2, अ, प्लस का 5Q1 should be equals to 10। बेटा 5 और 2 का एलसीएम 10 आया, 5 2 10, 2 Q2 हो गया और 2 5 10, तो 5Q1 प्लस 5Q2 हो जाएगा। 7 टाइम्स ऑफ Q2 प्लस का 5Q1 should be your 100। यह हमारी सेकंड इक्वेशन बनने वाली है बेटा यहाँ पे। So now we have two equations, we have two variable, एक तो Q1 और एक Q2, तो दो वेरिएबल दो इक्वेशन काम बन जाएगा। इसीलिए बोल रहा था अगर आप, आप यहाँ पे एज्यूम करोगे Q3 को, अगर आप यहाँ पे एज्यूम करते हैं Q3 को, तो आपको एक और इक्वेशन निकालनी पड़ती जस्ट दैट कि Q3 is equals to Q1 plus Q2 करते हैं। अगर आप यहाँ पे Q3 मेंशन करते तो एक इक्वेशन ये हो जाती, दूसरी इक्वेशन ये हो जाती, फिर हमें तीसरी इक्वेशन ये निकालनी पड़ती, तो ये इतना झमेला हमने खत्म कर दिया। इसीलिए मैं कहता हूं बेटा कम से कम वेरिएबल्स को कंसीडर करते हुए चलें, कम से कम वेरिएबल होंगे तो आपको फायदा मिलेगा। दो इक्वेशंस है, एक तो three Q one plus Q two वाली और एक ये वाली। So three Q one plus Q2 should be equals to 20। ये हमारी पहली इक्वेशन थी, है ना जी सर। अब क्या करें भाई, Q2 का वैल्यू उठा के ऊपर वाली में पुट कर दें। Q2 का वैल्यू उठाया मैंने 20 माइनस का 3Q1, इसको उठा के यहां पुट कर दिया, तो इक्वेशन बनती है 7 टाइम्स ऑफ 20 माइनस का 3Q1 प्लस का 5Q1 should be equals to 100। So 140 minus का 21Q1 प्लस का 5Q1 should be equals to 100। बेटा ये 140 उधर जाएगा, माइनस का 140 बन जाएगा। तो let's solve this on the next page. तो 140 माइनस का 21Q1, 140 माइनस का 21Q1 प्लस का 5Q1 should be equals to 100। ठीक है बेटा, कैलकुलेशन वाली बातें हैं। मैंने Q2 का वैल्यू यहां से लिया 20 माइनस का 3Q1, उठा के यहां पुट किया तो 7 टाइम्स ऑफ 20 माइनस 3Q1 प्लस का 5Q1 should be equals to 100। Bracket opening वाला पार्ट है बेटा, 7 2 140 होता है ये तो, माइनस का 7 3 21, ठीक है चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। <clears throat> सो बेटा 21 माइनस 5 कितना होता है, 16। सो 140 माइनस का 16 Q1 इक्वल्स टू 100। ये 100 इधर ले आओ यार, 140 माइनस का 100, 16 Q1 उधर चला जाएगा, 16 Q1, तो 40 इज इक्वल्स टू 16 Q1। बेटा 4 10 ज़ा 40, 4 4 ज़ा 16, 5 2 ज़ा 10 और 2 2 ज़ा 4। सो Q1 का जो वैल्यू मिलेगा 5 बाई 2 माइक्रोकूलम। ये हमें क्या मिला, Q1 का वैल्यू। Q1 आ रहा है 5 माइक्रोकूलम और Q2 का वैल्यू था कितना, 20 माइनस का 3Q1। बेटा ये वाली वैल्यू Q2 की इस वैल्यू में इसको पुट करते हैं, तो since Q2 is equals to 20 minus का 3Q1, since Q2 is equals to 20 minus का 3Q1, so 20 माइनस का 3 मल्टीप्लाई बाय 5 बाय 2, बेटा कितना हो जाएगा 20 माइनस का 15 बाय 2, बेटा कितना हो जाएगा 40 माइनस का 15 बाय 2, कितना बनेगा बेटा ये कितना होता है सर, ये बनेगा 25 बाय 2। सही है बेटा, Q1 आ गया, Q2 आ गया। So the total charge on the 2 microfarad capacitor, total charge on on 2 microfarad capacitor is given by Q1 plus का Q2. So 5 by 2 plus का 25 by 2 यानी कि 30 डिवाइड बाय 2 यानी कि 15 माइक्रोकूलम। तो क्या आंसर बनने वाला बेटा? <coughs> सॉरी, 15 microcoulomb, 15 microcoulomb, 15 microcoulomb, this is the right answer. अब तुम सोच रहे होंगे कि सर ये इतना लेंदी चला गया किरचॉफ लॉ लगा के, तो मैं तो इसको सिंपली सॉल्व कर लेता। बेटा कैसे सॉल्व करते हैं? यहाँ पे थोड़ा सा समझना भारी हो जाता है कि सीरीज है कि कॉम्बिनेशन पैरेलल है। साफ साफ जब दिखता है ना सीरीज और पैरेलल, बड़ा मजा आता है, लेकिन ऐसी जगहों पे बैटरी साथ में साथ में आ जाती है तो सीरीज और पैरेलल को हम भूल जाते हैं। बैटरी दो दो बैटरियां लगा के दे देता है, इतना खौफ आ जाता है कि पता नहीं चलता कौन सीरीज में कौन पैरेलल में। अब तुम खुद सोचो ना, कौन सीरीज कौन पैरेलल, तीनों आपस में क्या हो रहा है, अलग अलग कनेक्टेड है, तो कौन सा सीरीज कौन सा पैरेलल समझ ही नहीं आता। ऐसे टाइम पे आप किरचॉफ लगाइए। बेटा किरचॉफ लॉ हर जगह वैलिड है, किरचॉफ लॉ हर जगह वैलिड है। जहां कंफ्यूजन लगे किरचॉफ लॉ लगाओ, जहां सोचा समझ नहीं आ रहा कुछ नहीं किरचॉफ लॉ लगा दो बस। ऑल्दो किरचॉफ लॉ थोड़ा सा ऐसा लंबा चला जाता है, कैलकुलेशन करते करते भावनाओं में बह जाते हैं हम लोग, लेकिन ये कैसा भी सर्किट हो कुछ भी हो, आगे जाके तुम और भी कॉम्प्लिकेटेड सर्किट्स पढ़ोगे, लेकिन कैसा भी सर्किट हो किरचॉफ लॉ सब जगह वैलिड है। तो कभी ये मत सोचना कि यार ये क्या है, किरचॉफ लॉ इतना लेंदी है मैं इसको छोड़ दूं, किरचॉफ लॉ ही काम आएगा भाई, ठीक है। तो I hope आप ये बात समझ आती है। दो लूप बना के उनको सॉल्व किया है, Q1 Q2 में रिलेशन निकाला और Q1 Q2 का वैल्यू निकाल के हमने 2 माइक्रोफैराड पे चार्ज बोला Q1 plus Q2 जो कि 15 माइक्रोकूलम का होगा। तो इसको छाप लेंगे जल्दी से सभी लोग, सभी लोग जल्दी से इसको छाप लेंगे, फिर हम आगे बढ़ते हैं। किया नोट सभी ने ये? इधर आइए बेटा, समझ रहे हो ना बात को तुम लोग? Q1 Q2 में रिलेशन भी तो पता होना चाहिए, ठीक है। हाँ भाई, तो दो माइक्रोफैराड वाले पे जो टोटल चार्ज आ रहा था वो आ रहा था Q1 plus Q2। जब हमने दोनों को ऐड किया तो पता चला कि ये कितना है, 15 माइक्रोकूलम का है। चलिए भाई, बहुत शानदार। तो यहां पे हमारा सवाल समाप्त होता है। So let's move on to the अगला सवाल। अगला सवाल देखो बेटा, using the Kirchhoff law find the equivalent capacitance between A and B. A और बी के बीच में हमें क्या फाइंड करना है, इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस फाइंड करना है। तो देखो भाई क्या आंसर आता है इसका, किरचॉफ लॉ लगाना है और इसमें।
चलो भाई <clears throat> क्या करें यार इसमें, कुछ लोग जो पहले बहुत थोड़ी बहुत बातें जानते होंगे किरचॉफ लॉ लगाने की, सॉरी व्हीटस्टोन ब्रिज लगाने की कोशिश कर रहे होंगे, बट यहाँ पे बेटा ये अनबैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज। वैसे ऐसे सवाल अगर आपके पास आते हैं तो एक कॉन्सेप्ट आता है बेटा व्हीटस्टोन ब्रिज का, जिसको कि आप अपने अगले चैप्टर में पढ़ेंगे हम लोग बहुत अच्छे से। और उस व्हीटस्टोन ब्रिज में कहते हैं कि भाई अगर इन दोनों का रेशो और इन दोनों का रेशो सेम हो जाए तो बीच वाले को शॉर्ट सर्किट कर दिया जाए। लेकिन जब यहाँ रेशो निकाला five by ten, one by two होता है, यहाँ रेशो निकाला टेन बाई फाइव, टू होता है, रेशो मैच नहीं कर रहा है। इन दोनों का रेशो और इन दोनों का रेशो अगर सेम होता तो बीच वाले को शॉर्ट सर्किट कर सकते थे as per the Wheatstone bridge, ठीक है। लेकिन यार यहाँ पे देखा तो एक बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज नहीं है, बल्कि एक अनबैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज है। अब ये व्हीटस्टोन ब्रिज क्या होता है, है ना, तो भाई इसके बारे में तुम पढ़ोगे जब तुम अ, <clears throat> अगला चैप्टर रेजिस्टेंस वाला जब आएगा, करंट इलेक्ट्रिसिटी, तो वहां पे मैं आपको बताऊंगा। इवन एक्सपेरिमेंट भी है इसको लेके, ठीक है, तो <clears throat> वो सारी बातें पढ़ेंगे। लेकिन अभी इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करें, किरचॉफ लॉ लगाते हैं बेटा। क्या लूप दिख रहा है आप लोगों को? मुझे ए और बी के बीच में इक्विवेलेंट निकालना है, तो ए और बी को मैंने क्या किया, बैटरी से कनेक्ट किया। ए और बी को मैंने क्या किया बेटा, बैटरी से कनेक्ट किया। बैटरी से चार्ज निकला क्यू, बेटा ये क्यू चार्ज यहां पे आएगा, आएगा ना, तो यहां से जाएगा Q1, यहां से जाएगा Q2। अब बेटा देखो जरा गौर फरमा के देखना, मजा आएगा। <clears throat> सिमेट्री के कारण यहां पे Q1 है तो यहां से भी जाना चाहिए चार्ज कितना Q1, और यहां से भी जाना चाहिए चार्ज कितना Q2। Symmetry कहती है कि भाई 5 माइक्रोफैरेड में अगर Q1 charge गया था तो यहां पे भी 5 माइक्रोफैरेड पे Q1 charge जाना चाहिए था। यहां पे कोई चार्ज Q3 जाएगा बीच में, मैंने मान लिया, ठीक है भाई, बहुत बढ़िया। या फिर एक काम कर दे, इधर Q डैश भेज देता हूं मैं, है ना, इधर मैं Q डैश भेज देता हूं तो मजा आ जाएगा। फिर सिमेट्री के कारण यहां पे Q2 होना चाहिए, तो बेटा इसमें जाएगा Q1 माइनस का Q2। Q1 आया, यहां से Q2 जा रहा है तो बचा यहां पे Q1 माइनस Q2 इसमें चला। बेटा ये चार्ज का रीडिस्ट्रीब्यूशन है एज पर द सिमेट्री हमने किया है, ठीक है। तो सिमेट्री के तहत हमने चार्ज चीज का रीडिस्ट्रीब्यूशन किया, बोला 5 माइक्रोफैरेड में अगर Q1 जा रहा है तो सिमेट्री के तहत यहां पे 5 माइक्रोफैरेड है उसमें Q1 रख दा, और 10 माइक्रोफैरेड में अगर Q2 जा रहा है तो सिमेट्री के तहत हमने बोला कि 10 माइक्रोफैरेड से Q2 जा रहा है। बेटा यहां से Q1 गया, यहां Q2 चला गया, तो बचा हुआ Q1 माइनस Q2 इस वाले में चला जाएगा, है ना। अच्छा, अब किरचॉफ का लॉ लगा दे बेटा। क्या आपको दो लूप दिखाई दे रहे हैं? मुझे तो दिखाई दे रहे हैं, एक लूप मुझे ये वाला दिखाई दे रहा है और एक लूप मुझे नजर आ रहा है ये वाला। अब तुम्हारा पता नहीं मुझे, है ना। तो बेटा चार्ज जाता है हायर से लोअर की तरफ, हायर से लोअर की तरफ, हायर से लोअर की तरफ, हायर से लोअर की तरफ और यहां पे हायर से लोअर की तरफ। चार्ज के डायरेक्शन के बेसिस पे मैंने प्लस माइनस सबको डिफाइन किया। अब मैं सॉल्व करने जा रहा हूं बेटा सबसे पहले लूप नंबर वन को। तो this is your loop number one, this is the loop number two. तो सबसे पहले मैं लूप नंबर वन को सॉल्व करता हूं बेटा। यहां से चलना शुरू किया मैंने, ऐसे जाऊंगा, ऐसे घूम फिर के आऊंगा, यहां से फिर इधर आ जाऊंगा, फिर ऐसे घूमते फिरते घूमते फिरते इधर आ जाऊंगा और फिर ऐसे जाके यहाँ पे कंप्लीट करूंगा। तो मैं लूप नंबर वन में घूम रहा हूं इन द क्लॉकवाइज डायरेक्शन बेटा। लूप नंबर वन में घूमना चाहता हूं इन द क्लॉकवाइज डायरेक्शन। तो लूप नंबर वन को सॉल्व करें इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन। चलना शुरू करते बेटा राइट फ्रॉम here, यहां से चले। सबसे पहले आएगा प्लस का चार्ज कितना Q1, तो प्लस का Q1 divide by five. फिर आगे बढ़े, इस पे आए बेटा प्लस क्या आएगा, प्लस का Q1 माइनस का Q2 डिवाइडेड बाय 10। फिर घूम फिर के मैं इधर आया बेटा, ये देखो यहाँ पे इधर से इधर आ रहे हैं, माइनस से पॉजिटिव पे आ रहे हो तो माइनस का Q2 divided by 10 should be equal to zero. बेटा किसी भी क्लोज लूप में ये कहानी वैलिड है ना? बिल्कुल वैलिड है साहब, ठीक है सर। सेकेंडली अगर मैं लूप नंबर टू को सॉल्व करूं, लूप नंबर टू को सॉल्व करूं इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन। अब वो तुम्हारी इच्छा श्रद्धा है, तुम्हें क्लॉकवाइज जाना है या एंटी क्लॉकवाइज जाना है वो तुम्हारी मर्जी है, मैं इस पे कोई रोक टोक नहीं रखूंगा बेटा। तो यहां पे लूप टू को मैंने एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में सॉल्व करना शुरू किया। राइट फ्रॉम here मैं सॉल्व करना शुरू कर रहा हूं। पहले मैं इधर जाऊंगा, इधर जाऊंगा, फिर मैं इधर जाऊंगा, इधर जाऊंगा, फिर इसी डायरेक्शन में आते होते और यहां से ऐसे ऐसे जाऊंगा, ठीक है। तो बेटा मैं सबसे पहले गया तो यहां पे माइनस मिला, तो माइनस का Q2 divided by 10, माइनस का Q2 डिवाइडेड बाय 10, यहां पे आए प्लस का Q1, प्लस का Q1 माइनस का Q2 डिवाइडेड बाय 10, और यहां पे आए तो प्लस का Q1 by five should be equal to zero. अब जरा एक चीज देखो, पता चलेगा कि दोनों इक्वेशन सेम ही बनी, पता चल रहा है दोनों इक्वेशंस हमारी सेम बन रही है सर, मतलब लूप टू सॉल्व करने का कोई मतलब नहीं निकला है ना। दोनों ही इक्वेशंस हमारी सेम बन गई तो पता चला कि भाई लूप टू को सॉल्व करने का तो कोई मतलब ही नहीं निकला। तो अब क्या करें साहब, लूप टू हमारे किसी काम की नहीं है, हमें तो Q1 Q2 का वैल्यू निकालना था। तो मैं एक नया लूप बनाने जा रहा हूं, जरा गौर फरमाना सभी लोग, मैं एक नया लूप बनाने जा रहा हूं। ये बैटरी हमने V वोल्टेज की लगा रखी है, मान लीजिए बैटरी हमने V वोल्टेज की लगा रखी है, तो एक नया लूप फाइंड करने चले हम लोग। बेटा A से शुरू किया, ऊपर से जाना है नीचे से जाना है वो तुम देख लेना, मैं ऊपर से जा रहा हूं, मैं ऊपर वाली साइड पकड़ते हुए जा रहा हूं, मैं पहुंचा बी पे और बी से फिर मैं यहां से घूमता फिरता। क्या यह भी एक लूप बनता है बेटा? इसको मैंने बोला लूप नंबर थर्ड।
मैं लूप नंबर थ्री को सॉल्व करो, तुम्हारी मर्जी, तुम नीचे से होके जाना चाहते हो तुम नीचे से होके भी जा सकते हो, कोई मना नहीं है बेटा। तो मैं सॉल्व करूंगा लूप नंबर थ्री को, क्योंकि लूप नंबर टू मैंने सॉल्व करा, पता चला सर ये तो वही इक्वेशन आ रही है, पता चला कि ये तो वही इक्वेशन है, मजा ही नहीं आया कुछ हमें। हम सॉल्व करेंगे Q3 को, ठीक है। तो Q3 को सॉल्व किया, लूप नंबर थ्री सॉल्व करते हैं, एंड लूप थर्ड सॉल्व किया हम लोगों ने। तो बेटा सॉल्व करना शुरू करते हैं राइट फ्रॉम the here, कहां से? यहीं से चलो सर, ए पॉइंट से, ए से चले ऊपर प्लस का Q1 by five, plus का Q1 by five, plus का Q2 by ten. बोलो कहां से आए ये? प्लस का Q1 by five plus का Q2 by ten, इधर आए ये माइनस, ये प्लस, माइनस का V, माइनस का V should be equal to zero. तो यहां से Q1 by five plus Q2 by ten should be equals to V। रुको जरा, मजा आएगा अभी यार। एक काम करें, इसको सॉल्व करने के पहले इसको सॉल्व करा, सो Q1 माइनस का Q2 divide by ten should be equals to Q2 by ten minus का Q1 by five. यार इनका एलसीएम ले लो, सो हो जाएगा Q1 माइनस का Q2 by ten should be equals to, LCM में टेन आएगा यहाँ पे, ये Q2 हो जाएगा माइनस का टू Q1 बन जाएगा, टेन से टेन मर जाएगा और ये Q2 इधर आएगा, वो टू Q इधर आएगा, तो three times of three times of Q1 is equals to two times of Q2। बेटा Q1 और Q2 में एक रिलेशन मिल गया मुझे पहली इक्वेशन को सॉल्व करके। इस वाली इक्वेशन को सॉल्व किया तो एक रिलेशन मिल गया three Q one is equals to two Q two होता है। So three Q one is equals to two Q two होता है, यहां लिख देता हूं। <clears throat> ये रिलेशन कैसे मिला मुझे? लूप नंबर वन को सॉल्व किया था, लूप नंबर वन को सॉल्व किया, सॉल्व करके जब मैंने देखा तो मुझे पता चला कि थ्री क्यू वन बराबर टू क्यू टू हो रहा है। ठीक है साहब, ओके। जरा गौर फरमाइए, आपको फाइंड करना है सी इक्विवेलेंट। तो ये जो सर्किट आपके पास दे रखा था, ध्यान से सुनना बेटा, ये जो सर्किट आपके पास था, क्या इस सर्किट की जगह मैं एक नया capacitor लगा दूं, एक ऐसा capacitor जो इन सब का काम कर सके? तो इस सब की जगह मैंने एक नया capacitor लगा दिया। बैटरी सेम लगाई है वी वोल्टेज की, बट इसका कैपेसिटेंस सी इक्विवेलेंट हो जाएगा। इससे चार्ज अगर Q जा रहा था तो इससे भी चार्ज कितना जाएगा बेटा, Q जाएगा। अच्छा जी, ठीक है साहब, समझ गए साहब। बेटा एक बात बताओ, लूप नंबर थर्ड को सॉल्व करके ये इक्वेशन मिली थी, लूप नंबर थर्ड को सॉल्व करके हमें ये इक्वेशन मिल चुकी है। अब जरा <clears throat> इस वाले को देखो, यहां पे क्या मैं लिखूं, Q is equals to C equivalent into V। तो मैं बेटा V को क्या लिखूं, Q divide by C equivalent.
इसको वहां पुट करूं उस इक्वेशन में तो Q1 divide by 5, LCM ले लो यार इसका, 10 आ जाएगा। So 2 times of Q1 divide by Q2 should be equals to Q divide by C equivalent. हम अपने मंजिल के बहुत करीब है। अगर मुझे Q1 Q2 पता होता इन टर्म्स ऑफ Q तो मुझे मजा आ जाता। हम मंजिल के बहुत करीब है, बस एक चीज की कमी है कि मुझे यह नहीं पता कि Q1 और Q2 को Q के टर्म्स में कैसे लिखा जाए। तो बेटा ऊपर जो गया था वो था Q1, नीचे जो गया था वो था Q2, और यहां से जो आया था वो था Q। तो यार एक बात बताओ, क्या मैं Q is equal to Q1 plus Q2 नहीं लिखूंगा क्या? और देखो जरा Q1 की जगह पे क्या मैं लिख सकता हूं, Q1 की जगह पे मैं लिख सकता हूं 2Q2 divide by 3 plus का Q2। So Q is equal to 5Q2 by 3. So Q2 is equals to 3Q by 5. Q2 का वैल्यू यहां उठा के पुट करा, सो यहां से Q1 आ जाएगा 2 by 3 multiply by 3Q by 5 and यहां से Q1 की वैल्यू आती है 2Q by 5. बेटा देखो जरा, मैंने Q1 भी निकाल दिया, मैंने Q2 भी निकाल दिया, इनकी वैल्यूज यहां पुट करूं तो C equivalent मिल जाएगा। इनकी वैल्यूज उठा के यहां पुट कर दूं तो मुझे C equivalent मिलने वाला है। तो अगले पेज पे करते हैं। सो 2Q1 plus का Q2, 2Q1 plus का Q2 divide by 10 is equals to Q divide by C equivalent. बेटा Q1 की जगह पे <clears throat> मैं पुट कर रहा हूं 2Q by 5 और Q2 की जगह पे पुट कर रहा हूं 3Q by 5 और अपॉन में एलसीएम में 10 चल रहा था, it should be equals to Q divide by C equivalent. बेटा इन सब का एलसीएम 5 आ जाएगा, ये बन जाएगा 4q by 5 plus का 3q by 5, seven Q by 5, तो ये हो जाएगा 7q divide by 5 और अपॉन में 10 चल रहा था, is equals to Q divide by C equivalent. Q से Q मर जाएगा, तो यहां से <clears throat> C equivalent की वैल्यू बनेगी 50 डिवाइड बाय 7 माइक्रोफैराड। लीजिए बेटा, this is the equivalent capacitance between the points A and B. तो किरचॉफ लॉ से आप इसको भी सॉल्व कर सकते हैं। मैंने क्या किया, पहला लूप सॉल्व किया, जैसा कि आपको दिख रहा है पहला लूप, उसको सॉल्व करके मैंने Q1 और Q2 में रिलेशन निकाल लिया। मैं सेकंड लूप को सॉल्व करने गया तो पता चला यार ये तो वही इक्वेशन मिल गई जो पहले लूप से मिल रही थी। मैं सेकंड लूप को सॉल्व करने गया, मैंने देखा यार इससे तो मुझे वही इक्वेशन मिल गई जो पहले लूप से मिल रही थी, किसी काम की नहीं है मेरे। अब मैं क्या करूं साहब, है किरचॉफ लॉ लगाने के लिए तो भैया मुझे लूप चाहिए था, तो मैंने बोला एक काम करो बेटा, ये जो पिंक कलर से लूप नंबर थर्ड बनाया है इसको कंसीडर कर लो।
पिंक कलर से ये जो हमने लूप बनाया थर्ड वाला, इसको कंसीडर कर लो। तुम चाहो तो नीचे से भी आ सकते थे ऐसे घूम के, वो तुम्हारी इच्छा श्रद्धा है, इस पे मैं रोकूँगा नहीं तुम्हें। तो ये एक बना लूप नंबर थर्ड। मैंने बोला कि साहब एक काम करो, लूप नंबर थर्ड को सॉल्व करो। तो थर्ड लूप को सॉल्व किया तो ये रिलेशन मिला मुझे, ये वाला मिला रिलेशन। थर्ड लूप सॉल्व करने से मुझे ये रिलेशन मिला। अब क्या हुआ <clears throat> कि यहाँ पे Q1, यहाँ पे Q2, Q1 Q2 में आपस में रिलेशन तो पता था, लेकिन मुझे Q के टर्म्स में बताना था। बेटा V को मैंने लिखा Q by C equivalent, क्योंकि मैंने बोला ये जो Capacitor का कॉम्बिनेशन था आपके पास, इसको हटा के एक ऐसा Capacitor लगाओ कि जब सेम बैटरी से कनेक्ट किया जाए, सेम चार्ज फ्लो किया जाए, तो same amount of energy store कर ले या फिर सेम वर्क करे। बेटा मैंने बोला सेम बैटरी लगा दी, हाँ सर लगा दी, सेम चार्ज निकल रहा है, निकल रहा है साहब, कैपेसिटेंस इस बार कौन है, सी इक्विवेलेंट है, तो Q equals to C equivalent into V, तो V की जगह Q by C equivalent होता है, वो मैंने उठा के V की जगह पे रख दिया। अब जरा देखो, एक तरफ Q1 Q2 है और एक तरफ Q है, क्या मैं Q1 की वैल्यू निकाल सकता हूं इन टर्म्स ऑफ Q? क्या मैं Q2 की वैल्यू निकाल सकता हूं इन टर्म्स ऑफ Q? अगर हम ये बात कर सकते हैं तो बेटा हमने बोला देखो Q charge आया यहां से, Q1 Q2 में चला गया, तो Q is equals to Q1 plus Q2 होता है साहब, बहुत अच्छी बात है। Q1 और Q2 का रिलेशन है, यहां से इनको वैल्यूज पुट करके देखा तो Q2 का वैल्यू 3Q by five और Q1 का वैल्यू मिल रहा है 2Q by five, ठीक है। <clears throat> इनको उठा के जब हमने यहां पुट करा बेटा तो 2Q1, Q1 की जगह पे 2Q by five, Q2 की जगह पे 3Q by five, ये हमने अगले पेज पे सॉल्व किया। तो 2Q by five, three Q by five, बेटा यहां पे देखो टू टू फोर और ये थ्री, तो फोर प्लस थ्री सेवन होता है, seven Q by five upon ten, तो seven Q by five ten equals to Q by C equivalent. बेटा Q से Q मर जाएगा, C equivalent बनेगा फिफ्टी बाई सेवन माइक्रोफैरेड। यही तो आंसर है, यही तो आंसर है बेटा इसका। किरचॉफ लॉ से हमने इस पार्ट को सॉल्व किया। ऑप्शंस नहीं थे, कोई बात नहीं, हमारा आंसर फिफ्टी बाई सेवन आ रहा है। समझ आती है बातें आप सभी को? सभी को सच में छाप लो बेटा जल्दी से इसको, इसको नोट कर लीजिए जल्दी से सभी लोग। किया नोट सभी ने? ये भी लिखो, हो गया। फिर यहां पे आइए बेटा, गॉट इट, क्लियर रहेगी बातें? किरचॉफ लॉ समझ आता है बेटा, जंक्शन लॉ समझ आता है, लूप लॉ समझ आया, जीरो करना है बस। पोटेंशियल ड्रॉप ले लेना, कंफ्यूज होते हैं कुछ बच्चे, डिफरेंस लूं कि ड्रॉप लूं, ड्रॉप ले लो, मजा आ जाएगा देखना, ठीक है। तो ड्रॉप से आप सॉल्व कर लेना तो आंसर आ जाएंगे आपके, बढ़िया एकदम मैच करेंगे सारे आंसर्स। और इसके अलावा आपको सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशन समझ आता है, चार्ज निकालने के लिए बोले चार्ज निकाल लो, पोटेंशियल निकालने के लिए बोले पोटेंशियल निकाल लो। अभी ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस और करने हैं अभी हम लोगों को, तो उनको करेंगे हम अपने अगले लेक्चर में, ठीक है। तो आज के लेक्चर में बस इतनी ही बातें थी हमारे लिए, बाकी उम्मीद करता हूं जो बातें मैंने आज आपको पढ़ाई है वो आपको समझ आई होंगी। इसके अलावा वीडियो दोबारा देखना है तो आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट www.magnetbrains.com पे जाइए, वहां पे जाके वीडियो को दोबारा जरूर देखिए।
डीपीपी सॉल्व कीजिए। इनकेस डीपीपी में कोई डाउट आता है तो उसका सॉल्यूशन हम आपको प्रोवाइड करा रहे हैं, वो भी सॉल्व कीजिए। इसके अलावा बेटा क्वेश्चन बैंक आपको मिल चुका है वहां पे, तो वेबसाइट पे जाइए, क्वेश्चन बैंक से क्वेश्चंस निकाल के सॉल्व करना शुरू कर दीजिए। वेट मत करना कि सर चैप्टर खत्म होगा तो क्वेश्चंस करूंगा, बैकलॉग आ जाएगा फिर ऐसे। साथ साथ क्वेश्चंस को सॉल्व करते चलिए तो आपको बेनिफिट रहेगा इससे, ठीक है। इसके अलावा बेटा जो पैटर्न मैंने बोला उस पैटर्न के हिसाब से पढ़ाई करो। इन्होंने की थी, इनके फोटो छप चुके हैं, अब अगली बारी आप लोगों की है, ठीक है। तो भाई अपनी प्रिपरेशन पूरे प्लान के हिसाब से, पूरी स्ट्रेटेजी के हिसाब से करोगे तो आप लोग भी यहां पे आओगे फिर, ठीक है। तो ये सारी चीजें आप ध्यान रखिएगा। इसके अलावा आपका कोई भाई बंधु, सगा सहेली, कोई और कोर्स, कोई और एग्जाम की अगर प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उनको भी बोल दो कि Magnet Brains is the best solution, जहां पे हर एक कोर्स फ्री में अवेलेबल है विद द क्वालिटी एजुकेशन। और यहां पे ऐसा तो है नहीं कि भाई कोई कॉम्प्रोमाइज कर रहे हैं हम लोग, करा रहा हूं ना बढ़िया क्वेश्चन, हाँ हाँ, तो भाई कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है, सारी चीजें आपको फ्री मिलेगी, कोई कूपन कोड नहीं है, कोई सब्सक्रिप्शन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। बाकी हाँ, एक काम जरूर कर देना, चैनल पे अगर नए हो तो जो लाल बटन है उसको जरूर दबा देना, उसके बगल में जो घंटा है बजा देना, सो that कोई नोटिफिकेशन मिस ना हो सके। बाकी सेशन अगर पसंद आए तो लाइक जरूर कर देना। और आज के सेशन के लिए बस इतनी ही बातें, मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक अपना ध्यान रखिए, पढ़ाई करते रहिए, ऑल द वेरी बेस्ट।